Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्लासेस। वेल 100% फ्री का मतलब क्या होता है? क्या यहाँ पर दो चैप्टर के बाद कोई फी डिमांड की जाती है? जी नहीं, यहाँ पर आपको दो चैप्टर के पढ़ाने के बाद कोई भी फी सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हम आपको हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों को सेपरेट पढ़ाते हैं। दोनों के लिए आपके लिए ऑनलाइन क्लासेस हैं। ऑनलाइन क्लासेस के साथ एग्जाम प्रिपरेशन भी करवाई जाती है। साथ ही साथ कुछ राइटर्स की बुक का सॉल्यूशन भी होता है और एनसीईआरटी एंड ओलंपियाड जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन भी Magnet Brains पर करवाई जाती है, वो भी 100% फ्री। तो बस जुड़े रहिए Magnet Brains के साथ। और अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्लास 6 का science सब्जेक्ट। वेल science के अलावा भी आपके क्लास में बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो वो सारे टीचर्स जो कि आपको डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं वो हैं ये। और इनमें से कुछ आपको इंग्लिश, मैथ्स या फिर इसमें से कुछ आपको सोशल या हिंदी पढ़ाते हैं। इनका साथ होगा तभी हम होंगे कामयाब हमारे आने वाले एग्जाम्स में। तो चलिए अब शुरुआत कर देते हैं हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक की। तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगी chapter number 5 separation of substances का NCERT सॉल्यूशन। सबसे पहले तो हम आपकी टेक्स्ट बुक सॉल्यूशन को करेंगे, then उसके बाद हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस को भी इसमें इंक्लूड करेंगे जैसे कि जिसमें Short Answer टाइप हो, वेरी शॉर्ट हो, Long Answer टाइप क्वेश्चंस हो। तो हम सब तरीके के क्वेश्चन को इस video में प्रिपेयर करने वाले हैं। तो तैयार हैं आप? चलिए तो पहले क्वेश्चन के साथ हम शुरुआत करते हैं जो कि है आपकी टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो कि आपसे पूछा गया था कि why do we need to separate different components of a mixture. Question को पहले समझ लीजिए कि हमें ऐसी क्यों जरूरत पड़ती है कि हम डिफरेंट कंपोनेंट, मिक्सचर का क्या मतलब होता है, जिसमें बहुत सारी चीजें मिली हुई हो, ठीक है, जिसमें बहुत सारे मिक्स चीजों का कॉम्बिनेशन हो। क्लियर है? तो बहुत सारे कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट थिंग्स या इन थिंग्स को हम क्या कह सकते हैं, कंपोनेंट्स कह सकते हैं। तो हमें क्यों जरूरत पड़ती है इन सारे कंपोनेंट्स को अलग करने की, है ना? बहुत सारे मिक्सचर का क्या मतलब होता है, जैसे कि आप कभी कुछ नमकीन खा रहे होते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मूंगफली होती है, कुछ नारियल के पीसेस होते हैं, ड्राई फ्रूट्स होते हैं, चूड़ा होता है। तो आप क्या करते हो, हर एक को अलग अलग करोगे। तो यही क्या होता है, चीज़ों को अलग करना। तो ये तो अपनी खाने वाली चीज़ हुई। अब कभी कभी क्या होता है कि किसी किसी चीज़ में, जैसे आपके फूड कंपोनेंट है कुछ, लाइक आपका राइस है, तो राइस में क्या हो जाते हैं, छोटे छोटे से कंकड़ होते हैं जिसको अपन छोटे छोटे से स्टोन्स कहते हैं या हस्क होते हैं। तो क्या आप इनको डायरेक्टली अगर पका दोगे तो आपके मुंह में नहीं आएंगे? आएंगे। जब आप खाओगे तो आपको स्टोन्स भी आ सकते हैं, हस्क भी आ सकते हैं या सॉइल भी कंटेंट आ सकता है। तो इसलिए ज़रूरी क्या होता है कि इन कंपोनेंट्स को अलग करना। अब यहाँ पे दो कंपोनेंट कौन से हो गए, एक हो गया आपका राइस और दूसरा कंपोनेंट स्टोन। तो आप इन दोनों को सेपरेट करते हो। तो सेपरेशन क्यों किया जाता है?
ताकि अगर दो अनवांटेड चीजें मिली हुई हो हमारी यूजफुल चीज में। अनवांटेड चीज का मतलब क्या होता है, मान लीजिए कि अगर मैं राइस की बात करूं, ठीक है, अगर आप जो राइस बनाते हो तो कुक्ड राइस में आपका जो राइस है उसके साथ अगर स्टोन्स हैं, ठीक है, या फिर हस्क है, तो ये सब चीजें क्या होगी, अनवांटेड, क्योंकि हमें हमारे चावल में या फिर जब भी हम कुक कर रहे हैं उसमें ये सारी चीजें नहीं चाहिए है, ठीक है, और ये हमारे लिए एसेंशियल है। तो आप क्या करोगे, इसे सेपरेट करोगे और इसे आप यूज करोगे। तो सेपरेट क्यों करते हो, ताकि हमारे मुंह में ना आए ये, और दूसरी चीज कि कुछ नुकसान हमारी बॉडी को ना करे। कभी-कभी दो यूजफुल चीजों को भी सेपरेट किया जा सकता है, जैसे कि दो तरीके के हमने पल्स ले ली, ठीक है, जैसे कि एक आपका मूंग प्लस चना, ठीक है, तो ये दोनों ही कैसी है, ये दोनों ही हमारे लिए यूजफुल है। हम क्या करते हैं, इन्हें सेपरेट करते हैं ताकि हम मूंग का अलग से यूज कर पाएं और चना का अलग से यूज कर पाएं। क्लियर है? तो मतलब कि कभी-कभी हमें अनवांटेड चीजों को और कभी-कभी हमें वांटेड या फिर जो हमारी यूजफुल चीजें होती हैं उन्हें अलग-अलग यूज करने के लिए ये जो सेपरेशन है उसे करना पड़ता है। समझ में आई बात कि सेपरेशन ऑफ कंपोनेंट का क्या मतलब होता है? So among different components of mixture, there are many substances which are harmful or not useful for us. अब देखिए हमारे मिक्सचर में बहुत सारे तरीके का अलग-अलग तरीके के कंपोनेंट्स मिले होते हैं, ठीक है। तो हमें क्या होता है कि कुछ सब्सटेंसेस हमारे लिए हार्मफुल होते हैं और या हमारे लिए यूजफुल नहीं होते। तो जो सब्सटेंसेस हमारे लिए यूजफुल है हम उन्हें अलग कर देते हैं। तो to remove these harmful और unuseful component we need to separate them. तो इन्हीं को हमें क्या करना पड़ता है, हार्मफुल और अनयूजफुल सब्सटेंसेस को रिमूव करने के लिए हम उन्हें सेपरेट करते हैं। जैसे for example, tea leaves are separated from the liquid with a strainer while preparing tea. जैसे कि आप क्या करते हो, जब आप टी टी बनाते हो तो आप क्या करोगे, टी लीव्स को अलग करोगे और जो आपका चाय है जो मिल्क में घुली हुई है उसे आप अलग करते हो स्ट्रेनर की मदद से। समझ में आया? दूसरा एग्जाम्पल आपको देना था तो क्या एग्जाम्पल दे सकते हैं, stone pieces from wheat, rice और pulses are picked out by hand. ठीक है, स्टोन पीसेस जो कि आपके वीट में या फिर राइस में या फिर आपके जो पल्सेस है उनमें आ जाता है, तो उसे आप पिक करोगे, हाथ से हटा दोगे। अब आपने दोनों को ही क्यों हटाया, क्योंकि जब आप टी लीव्स को पियोगे तो वो आपको मजा नहीं आएगा, आपके मुंह में कुछ अजीब सा आएगा। आप चाय पीते हैं तो वो एक लिक्विड होना चाहिए, वो अगर मुंह में आप उसकी जो छोटी छोटी सी लीव्स आएंगी तो आपको थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि आप एक लिक्विड पीना चाह रहे हो, तो आप टी लीव्स को हटा लोगे।
सिमिलरली अगर आप स्टोन पीसेस को वीट में, राइस में रहने देते हो तो वो आपके मुंह में आते हैं, आपके माउथ में आते हैं और आपके दांतों को इफेक्ट कर सकते हैं, आपके टीथ को इफेक्ट कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो क्यों हमें जरूरत पड़ती है चीजों को सेपरेट करने की? ताकि हम हार्मफुल या फिर यूजफुल, ठीक है, अनयूजफुल, यूजफुल सभी चीजों को अगर अलग कर सके तो उसके लिए हम चीजों का सेपरेशन करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। What is winnowing, where it is used. अब विनोइंग क्या होता है? अब याद करिए वो लेडी जो हमने आपको दिखाई थी कि वो जो इस तरह से चीज को पकड़ी हुई है और ऐसे हिला रही है, जिससे क्या होता है, जिससे कि जो भारी चीज है, जो वेट जिसका है वो नीचे की तरफ गिरता है और जो हल्की चीज होती है वो थोड़ी दूर जा करके गिरती है। ये विनोइंग किस में की जाती है? तो विनोइंग जनरली जो फार्मर्स हैं वो अपनी क्रॉप्स को कट करने के बाद करते हैं। ठीक है, जब हार्वेस्टिंग हो जाती है, हार्वेस्टिंग होने का मतलब क्रॉप को खेत में से या फील्ड में से काट करके, एग्रीकल्चर लैंड से काट करके लेकर के आया जाता है और फिर उसके बाद उसकी थ्रेशिंग करने के बाद जो मटेरियल बचता है उसमें सीड्स के साथ या वीट के साथ बहुत सारे हस्क होते हैं। हस्क होता है, दूसरी ऐसी हल्की सी लीव्स होती हैं, तो इन सबको अलग करने के लिए हम विनोइंग मेथड का यूज करते हैं। जैसे आप इस एग्जाम्पल को या इस पिक्चर को हमेशा याद रखिए। ठीक है, तो विनोइंग क्या होता है अगर आपसे पूछा हो तो आप क्या बताओगे कि विनोइंग किस लिए यूज होती है? तो winnowing is used to separate heavier and lighter component of a mixture by wind और बाय ब्लोइंग एयर। ठीक है, क्या करते हो आप विनोइंग में? ये दो तीन वर्ड एकदम याद रखिए। क्या? हेवियर एंड लाइटर कंपोनेंट्स को, ठीक है, क्या करते हो? सेपरेट करते हो। याद रखना, winnowing is used to separate heavier and lighter component of a mixture. किसी मिक्सचर में से हेवियर कंपोनेंट को और लाइटर कंपोनेंट को सेपरेट करने के लिए विनोइंग का यूज किया जाता है बाय विंड और बाय ब्लोइंग एयर, जो हवा चलती है उसकी मदद से, क्योंकि हवा क्या करती है, विंड क्या करती है, जो हेवियर सब्सटेंस है वो नीचे गिर जाएगा, जो हेवियर कंपोनेंट है वो यहाँ पर मिलेगा और जो लाइटर कंपोनेंट है वो थोड़ी दूर उड़ के चला जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इसका ये आपको बिल्कुल आंसर याद रखना है कि विंड का यूज है, इसलिए ये विनोइंग वर्ड इसमें यूज आता है। किसका है ये? Wind which is related to winnowing. ठीक है, तो ऐसी सेपरेशन की मेथड जिसमें विंड का यूज किया जाता है लाइटर और हेवियर कंपोनेंट्स को अलग करने के लिए, हम उसे विनोइंग की मेथड कहते हैं। So this process is used by farmers to separate lighter husk particle from heavier seeds of grain. जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो प्रोसेस है ये कौन यूज करता है, तो ये जो प्रोसेस है ये फार्मर्स यूज करते हैं। कौन यूज करता है? Farmers. So this process is used by farmers to separate lighter husk. ये क्या है आपके हस्क हैं। हस्क क्या होता है? जो कि जिससे सीड्स लगती है उसमें आ, उसका जो कवरिंग पोर्शन है, है ना, जैसे सीड किसी ना किसी कवर के अंदर होती है तो वो सूखने के बाद बहुत हल्की हो जाती है, येलोइश कलर की, ठीक है। जैसे वीट की बात करें अपन तो, तो उन हस्क को जो कि लाइटर है, ऊपर का कवर है, वो टूट करके छोटे छोटे इस तरीके के फॉर्म में मिलता है, ये जैसे आप देख रहे हो ऐसा अलग अलग शेप का, तो उसको हटाने के लिए हम क्या करते हैं, विनोइंग मेथड को करते हैं। याद याद रखना है आपको हमेशा के लिए कि the farmer is use to separate lighter husk particle and heavier seeds grain. ये क्या है आपके हैवियर सीड्स हैं, ठीक है। तो इन दोनों पार्ट्स को अलग करने के लिए फार्मर्स इसका यूज करते हैं। तो अभी तक हमने दो क्वेश्चन डिस्कस किए। एक क्वेश्चन में, पहले क्वेश्चन में हमने ये देखा कि सेपरेशन क्यों रिक्वायर्ड होता है, तो आप याद रखिएगा राइस का एग्जाम्पल और टी लीव्स का एग्जाम्पल। और सेपरेशन इसलिए इंपॉर्टेंट होता है ताकि हम हार्मफुल सब्सटेंसेस को या अनयूजफुल सब्सटेंसेस को अलग कर पाए, और किसी किसी केस में दो यूजफुल सब्सटेंसेस को अलग करने के लिए भी सेपरेशन किया जाता है। फिर हमने दूसरा क्वेश्चन पढ़ा विनोइंग के बारे में। तो विनोइंग क्या होती है? विनोइंग मतलब विंड से याद रखिएगा, विनोइंग विंड। तो भाई जिस सेपरेशन को करने के लिए विंड की रिक्वायरमेंट होती है, विंड की मदद से जो सेपरेशन किया जाता है उसमें हैवियर ऑब्जेक्ट को अलग और लाइटर ऑब्जेक्ट को जिसमें अलग किया जाए, वो मेथड हमारी विनोइंग की मेथड होती है। और ये कहाँ पर की जाती है एग्जाम्पल के लिए, तो फार्मर्स लाइटर हस्क को हैवियर ग्रेन से अलग करने के लिए इस प्रोसेस का यूज करते हैं। चलिए अब आ जाएंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी टेक्स्ट बुक का था कि how will you separate husk और dirt particle from a given sample of pulses before cooking. अब आप हस्क को किस तरह से हटाते हो कुकिंग करने से पहले? तो भाई पहले के लोगों के पास क्या होता था कि आजकल तो मार्केट से बहुत सारी जगह, ठीक है, मैं सब जगह की बात नहीं कर रही हूँ, ठीक है, बड़ी बड़ी सिटीज़ की अगर बात करें तो वहाँ पे जो पल्सेस मिलती है या फिर जो भी ग्रेन्स मिलती हैं उनमें इतना हस्क का पार्टिकल नहीं होता, तो वो डायरेक्टली सिर्फ धो करके आप यूज कर सकते हो। लेकिन कई जगह पर हमारे इंडिया में मैक्सिमम जगह पर क्या होता है कि जो ग्रेन्स है उनके साथ हस्क भी आपको मिल जाएगी। अगर आपको खाना बनाना है तो आप उस हस्क को कैसे अलग करते हो? तो पहले के जमान ज़माने में या आजकल बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसका अभी भी यूज़ करते हैं। एक होता था सूपा, ठीक है, जिसमें वो अपने ग्रेन्स को डालते थे और इस तरह से उसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते थे, ठीक है। जिनके पास वो नहीं होता था वो एक बड़ी सी प्लेट में उस ग्रेन को डाल करके ऐसे करते थे, ऐसे बस उसको मूव करते थे। तो इस मूवमेंट से क्या होता था, एयर आती थी और एयर के कारण जो लाइटर, ऐसा उसे उछालने से जो लाइटर सब्सटेंस होता है वो बाहर फेंक जाता था और जो ग्रेन्स हैं वो उसी के अंदर रह जाती थी। तो भाई मतलब कि उसमें भी क्या किया जाता था, विनोइंग की प्रोसेस ही की जाती थी। तो हस्क को या डर्ट पार्टिकल को हमारे पल्सेस से हटाने के लिए हम क्या करते हैं, विनोइंग की मेथड का यूज करते हैं। सो हस्क और dust, dust particle can be separated by winnowing. Being lighter, they They will fly away from the pulses, ठीक है। So being lighter they will, ये विल है, ठीक है। सो क्या होगा कि क्योंकि वो लाइटर होते हैं तो इसके कारण वो क्या करेंगे, फ्लाई अवे हो जाएंगे और हम इस तरह से हस्क को या डर्ट को उसमें से हटा सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि अगर उसमें सॉइल के छोटे-छोटे पार्टिकल्स हुए इस फॉर्म में तो वो कैसे हटेंगे। तो एक्चुअल में क्या होता है कि ये जो सॉइल के पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, ये जो सॉइल पार्टिकल्स हैं, ठीक है, ये आपके ग्रेन पार्टिकल्स से, ठीक है, किससे, ये जो सॉइल पार्टिकल है वो आपके ग्रेन पार्टिकल से थोड़े से हल्के होते हैं। और क्या होता है कि जब आप इसको इस तरह से ऊपर नीचे करते हो तो जो सॉइल पार्टिकल है वो ऑटोमेटिकली आगे की तरफ आ जाते हैं और ग्रेन पार्टिकल पीछे। तो जो आगे जो भी डर्ट आया होता है उसको अपन हाथ से हटा देते हैं और जो हस्क होती है वो तो हवा में उड़ी जाती है, ठीक है, फ्लाई हो जाती है। सो इस तरह से विनोइंग की मेथड से हम क्या कर सकते हैं, विनोइंग की ये जो मेथड है उसकी मदद से हम हस्क और डर्ट पार्टिकल्स को हटा सकते हैं। क्लियर है? चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is sieving, where can it be used? अब ये सीविंग क्या होती है, इसका यूज हम कहाँ पर करते हैं? तो हमने बहुत सारी मेथड्स ऑफ सेपरेशन पढ़ी थी, हमने विनोइंग पढ़ी, हमने हैंड पिकिंग पढ़ा, थ्रेशिंग को पढ़ा था। अब ये सीविंग अलग क्यों है? अब मान लीजिए कि हमें आप ऑलरेडी अपन पढ़ चुके हैं कि हमारा बहुत ही फाइन कोई सब्सटेंस है, फाइन सब्सटेंस जैसे कि फ्लोर, व्हीट फ्लोर, ठीक है, फाइन है मतलब बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं उसमें। अब अगर उसमें कुछ थोड़े से हैवियर सब्सटेंसेस हैं, ठीक है, जो कि लाइट वेट भी नहीं है, क्यों, और आप उसको विनोइंग से तो हटा नहीं पाओगे, क्योंकि अगर आपने विनोइंग की मेथड की तो फ्लोर भी आपका उड़ जाएगा, है ना, क्योंकि फ्लोर अगेन कैसा हो जाएगा आपका, लाइट वेट का हो जाएगा। तो व्हीट फ्लोर में से अगर आपको बड़े बड़े सब्सटेंसेस को हटाना होता है तो हम जैसे घर में आटे का डो प्रिपेयर करते हैं, व्हीट डो प्रिपेयर करते हैं, तो हम एक छोटी सी छलनी से उसे इस तरह से हिलाते हैं, तो जो आटा फाइन पार्टिकल्स हैं आटे के, व्हीट के फ्लोर के, वो नीचे गिर जाते हैं और जो हैवियर पार्टिकल्स हैं वो ऊपर की तरफ रह जाते हैं। तो जहाँ से भी हमें बहुत फाइन मटेरियल से हैवियर सब्सटेंसेस को अलग करना होता है वहाँ हम सीविंग के मेथड करते हैं। और नॉट ओनली कुकिंग, सिर्फ कुकिंग में नहीं, बहुत सारी जगह सीविंग का यूज़ किया जाता है, जैसे कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में सैंड जो होती है, जो कि हमारे बिल्डिंग में सीमेंट के साथ में मिक्स की जाती है, तो सैंड में अगर स्टोन्स होंगे, पेबल्स होंगे, तो क्या होगा कि जब हम इस तरह से हमारी वॉल पर उस सीमेंट को लगाएंगे तो वो स्मूथ फिनिश नहीं देगी। तो इसलिए सैंड में से जो बड़े-बड़े ग्रेवल्स हैं, स्टोन्स हैं, उन्हें हटाना पड़ता है। तो इसके लिए सीविंग की जाती है। एक बड़ी सी इस तरह की कि आप देखोगे कि एक स्ट्रेनर होता है, एक छलनी जैसी होती है जिसमें रेत को डाला जाता है, जिससे जितने भी पत्थर हैं या बड़े-बड़े स्टोन्स हैं, पेबल्स हैं, वो हट जाते हैं, अलग हो जाते हैं और जो रेत है वो नीचे साफ हमें मिल जाती है। ठीक है, तो ये सीविंग की मेथड ऐसे की जा सकती है। तो सीविंग इज अ प्रोसेस, ठीक है, अगेन सब में प्रोसेस याद रखना है, ये जितनी भी चीजें पढ़ रही हो वो सब एक प्रोसेस है, कोई मशीन या डिवाइस नहीं है ना। तो sieving is a process by which fine particles are separated from bigger particles by using a sieve. ठीक है, अब सीविंग क्या प्रोसेस होती है, ये रहा आपका सीव। ठीक है, तो सीविंग प्रोसेस में हम फाइन पार्टिकल को, ये क्या है आपका, आ, ये आपके, सॉरी, ठीक है, हम इसमें क्या कर रहे हैं, ये है आपका फाइन पार्टिकल, ठीक है, और ये ऊपर की तरफ जो है ये है आपके बिगर सब्सटेंसेस या बिगर पार्टिकल। तो सीविंग के मेथड में हम क्या करते हैं, सीव का यूज करके फाइन पार्टिकल्स को बिगर पार्टिकल्स से अलग कर लेते हैं, कुछ इस तरह से। ठीक है, तो sieving is a process by which fine particles are separated. अब देखिए दोनों में अंतर क्या है कि विनोइंग में भी आप क्या करते हो, एक लाइट कंपोनेंट को और एक हैवियर कंपोनेंट को यूज करते हो। तो विनोइंग में आपको दो वर्ड यूज करना है, ये याद रखिएगा। विनोइंग में आपको दो वर्ड यूज करना है, लाइट एंड हैवी। ठीक है, मतलब लाइट पार्टिकल्स को और हैवियर पार्टिकल्स को आप अलग करते हो। और ये जो सीविंग है इसमें दो वर्ड्स का यूज करना है, कौन कौन से, fine particle and heavier particle. ठीक, या आप हैवियर भी लिख सकते हो या बिगर पार्टिकल। बिगर वर्ड बहुत करेक्ट है सीविंग के लिए, बहुत अच्छे। ठीक है, तो ये दोनों वर्ड आपको याद रखना है, दोनों ही प्रोसेस है जिसमें कि हम दो चीजों को अलग करते हैं। विनोइंग में लाइट और हैवी सब्सटेंसेस को अलग करते हैं और सीविंग जो मेथड है उसमें हम फाइन पार्टिकल्स और बिगर पार्टिकल्स को एक दूसरे से सेपरेट करते हैं। ठीक है, तो चलिए ये तो हमने याद करने का आपको तरीका बता दिया। अब याद अगेन आ जाते हैं सीविंग पे। तो sieving is a process in which या by which fine particles are separated by the bigger particles by using a sieve.
अब ये कहाँ यूज होता है, तो इसके देखिए यहाँ से हमने जो इंडिकेट किए हुए हैं ये हैं इसके एग्जाम्पल। तो ये कहाँ कहाँ यूज होता है, it is used in flour mill और एट कंस्ट्रक्शन साइट्स। ये कहाँ यूज होती है, फ्लोर मिल में या फिर कंस्ट्रक्शन साइट्स में, और तो और हम इसको डोमेस्टिक यूज में भी करते हैं। डोमेस्टिक मतलब हमारे घर में किचन में कुकिंग के टाइम पर कई बार जैसे केक कोई प्रिपेयर कर रहा है तो उसमें बिल्कुल भी एक फाइन बिगर पार्टिकल्स नहीं होना चाहिए, या डो प्रिपेयर करें तो बिगर पार्टिकल्स को अलग करने के लिए हम सीव का यूज करते हैं। So it is used in flour mill and at construction sites. ठीक है, दोनों को याद रखिएगा। In flour mill impurities like husk and stones are removed from wheat. और फ्लोर मिल में क्या होता है, फ्लोर मिल में इंप्योरिटीज जैसे हस्क एंड स्टोन्स, इनको आप व्हीट से अलग करते हो। ठीक है, तो फ्लोर मिल में सीविंग का मेथड करके आप क्या करोगे, व्हीट में से हस्क को और स्टोन्स पार्टिकल्स को सेपरेट करोगे। Pebbles and stones are removed from sand by sieving. और इसी तरीके से अगर अपन कंस्ट्रक्शन की बात करें तो pebbles and stones are removed from sand. किससे रिमूव होती है? सैंड से। ठीक है, सो सीविंग की मेथड देखिए दोनों जगह पर यूज हो रही है, तो ये याद रखिएगा कि sieving is a process by which fine particles are separated from the bigger particles by using a sieve. It is used in flour mill or at construction sites. In flour mill, impurities like husk and stones are removed from wheat and pebbles and stones are removed from sand by sieving. Sieving. तो ये प्रोसेस यहाँ पर खत्म, हमारा क्वेश्चन फोर खत्म। आगे बढ़ेंगे और पहुंचेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है how will you separate sand and water from their mixture. अब हमने बहुत सारी सेपरेशन की मेथड्स पढ़ी, अब जिसमें कौन सी है आपकी फिफ्थ है कि आप सैंड और वाटर को किस तरह से एक दूसरे से सेपरेट करोगे। तो हमने बहुत सारी सेपरेशन की मेथड पढ़ी है जिसमें हमने सेडिमेंटेशन देखा था। तो सेडिमेंटेशन एक ऐसी प्रोसेस थी जिसमें हम लिक्विड में से अगर कोई हार्ड पार्टिकल है उसे हटाना है तो हम उसे सेपरेट कर सकते हैं। अभी तक जितनी भी मेथड हम क्वेश्चन आंसर में पढ़े हैं उसमें आपने दो सॉलिड ऑब्जेक्ट, सॉलिड मतलब जिसको आप छू सकते हो, ऐसे ऑब्जेक्ट्स के बारे में पढ़ा। लेकिन अगर एक लिक्विड है और एक आपका सॉलिड है तो आप उसे कैसे हटाओगे? जैसे कि लिक्विड में है आपका पानी और सॉलिड में है सैंड। तो अब सैंड में से इसको हटाने के लिए हमने एक प्रैक्टिकल किया था, एक छोटी सी एक्टिविटी की थी। हमने लिया था ग्लास ऑफ वाटर, उसमें हमने सैंड को मिला के अच्छे तरीके से घोल दिया। फिर क्या किया, थोड़ी देर के लिए उसको छोड़ दिया तो वो सेटल हो गया और सैंड नीचे की तरफ और जो पानी है वो ऊपर की तरफ रह जाता है। ये प्रोसेस क्या कहलाती है? तो ये प्रोसेस कहलाती है सेडिमेंटेशन। क्या कहलाती है? सेडिमेंटेशन। तो सेडिमेंटेशन की ये जो प्रोसेस है उसी की मदद से हम सैंड और वाटर के मिक्सचर को अलग कर सकते हैं। और फिर उसके बाद आपको क्या करना है, कैंटेशन की प्रोसेस, डिकेंटेशन की प्रोसेस। डिकेंटेशन के प्रोसेस से हम क्या करेंगे, इस तरह से क्लियर वाटर को ऊपर से निकाल लेंगे और जो नीचे सेडिमेंट्स हैं, जो कि आपके, आ, सैंड पार्टिकल्स हैं, वो नीचे रह जाएंगे। ठीक है, तो सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन ये दो प्रोसेस हैं by which we can separate water and sand. Okay, so we will separate sand and water by sedimentation and decantation method. हम sand and soil को decantation and sedimentation की process से separate कर सकते हैं, मतलब अलग-अलग कर सकते हैं। First, we leave this mixture for some time. हमें सबसे पहले क्या करना होता है कि ऐसा पानी जिसमें कि सैंड मिली हुई है उसे हमें कुछ देर के लिए क्या करना पड़ता है, उसे कुछ देर के लिए छोड़ देना पड़ता है, ऐसे रख देना है बिना किसी मूवमेंट के। After some time the sand which is heavier, अब क्या होता है कि सैंड हैवी है, अब कोई भी हैवी चीज़ ज़्यादा देर पानी में फ्लोट तो कर नहीं पाती, वो क्या होती है धीरे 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 पानी में नीचे की तरफ गिर जाती है। तो यहाँ पे सैंड जो है वो नीचे की तरफ गिरना शुरू हो जाएगी और यहाँ पर इस तरह से अरेंज हो जाएगी। So after some time the sand which is heavier, sand कैसी है, heavier, is settled down. कहाँ होती है, सेटल्ड डाउन, मतलब कि नीचे की तरफ सेटल हो जाती है। Is settled down at the bottom. Sand is settled down at the bottom. After that we will, we will pour water into another container. फिर उसके बाद हम क्या करते हैं कि हम ये जो हमारा पानी है उसे किसी और कंटेनर में डाल देते हैं and the mixture will be separated, और इस तरह से ये जो मिक्सचर है ये सेपरेट हो जाता है। तो आई बात समझ में कि किस तरह से सैंड एंड वाटर को करते हैं। तो हम तो ऑलरेडी समझ चुके थे, हमने हमारे कॉन्सेप्ट वीडियो देखे ही हुए हैं, नहीं भी देखे हैं तो आप देख सकते हैं कि कैसे आप सैंड और वाटर को सेपरेट करोगे। ठीक है, तो क्या करना है, कुछ नहीं, बहुत आसान है। थोड़ी देर के लिए हमने जिस भी कंटेनर में सैंड और वाटर का मिक्सचर है उसे रख देना है। समटाइम्स के बाद, कुछ देर के बाद क्या होगा, जो सैंड है जो कि हैवियर है वो नीचे की तरफ सेटल डाउन हो जाएगी बॉटम पर, एंड ये जो पानी है वो ऊपर। देन हम डिकेंटेशन प्रोसेस से पानी को किसी सेपरेट कंटेनर में डाल देंगे और इस तरह से हम सैंड और वाटर दोनों को सेपरेट कर लेंगे। ठीक है, चलिए तो यहाँ से हमारा ये क्वेश्चन नंबर 5 क्लियर है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। So is it possible to separate sugar mixture with wheat flour? If yes, how will you do it? क्या शुगर का जो मिक्सचर, मिक्सचर है, शुगर जो है, आप उसे व्हीट फ्लोर से हटा सकते हो? अब ये डिपेंड करता है कि शुगर किस फॉर्म में है। अगर क्रिस्टल फॉर्म में, मतलब कि थोड़े से जिसके छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं, तो उस फॉर्म में तो आप कर सकते हो, तो सीविंग के मेथड से। तो sugar can be separated from wheat flour by sieving. तो शुगर को हम व्हीट फ्लोर से सीविंग के मेथड से अलग कर सकते हैं।
Due to difference in the size of particle, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि due to difference in size of particle sugar will be stay on sieve and wheat flour will pass through it. ठीक है, क्योंकि दोनों के साइजेस में डिफरेंस है तो हम क्या कर सकते हैं, शुगर को सीव हाँ और वीट को अलग कर सकते हैं। शुगर जो है वो सीव में रह जाएगी और जो आपका वीट फ्लोर है वो उससे पास हो जाएगा। क्लियर है ना? तो मतलब कि अगर आपको दो चीज़ों को, किसी भी दो चीज़ों को अगर आपको सेपरेट करना है तो आपको क्या ध्यान में रखना है कि दोनों का साइज अगर डिफरेंट है तो हम कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप सेडिमेंटेशन की प्रोसेस कर सकते हो क्या, कि अगर मान लीजिए कि शुगर यहाँ पर आ, आपके पाउडर के फॉर्म में थी तो फिर क्या हमें अलग कर सकते थे? जी नहीं, फिर हम इसको अलग नहीं कर सकते थे क्योंकि पाउडर और ये जो आपका फ्लोर है वो बिल्कुल एक जैसा हो जाएगा। अब अगर आपने सेडिमेंटेशन किया तो आपका वीट जो है वो कैसा हो जाएगा, गीला हो जाएगा, और जो शुगर है वो पूरी तरीके से उसमें सॉल्युबल रहती है। ठीक है, तो मतलब वीट और शुगर के पाउडर फॉर्म को आप अलग नहीं कर पाओगे, आपको उसकी मदद से कुछ और ही बनाना पड़ेगा फिर। क्लियर है? चलिए, तो अगर क्रिस्टल फॉर्म में है और अगर एक ऑब्जेक्ट थोड़ा सा साइज में बड़ा है और दूसरा ऑब्जेक्ट छोटा है तो फिर हम डेफिनेटली बहुत ही प्यारी छोटी छोटे से पोर्स वाली सीव का यूज करके वीट को और शुगर को अलग कर सकते हैं। अब ये सब क्वेश्चंस तो काफ़ी आसान है, है ना, बट जब हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमें ध्यान नहीं रहता, तो बस इसको थोड़ा सा ध्यान रखते चलिए, थोड़ा सा अच्छी तरीके से कंसंट्रेशन के कंसंट्रेशन के साथ। So how would you obtain, आप क्वेश्चन सेवन पढ़ रही हूँ मैं कि how would you obtain clear water from a sample of muddy water. आपको मडी वाटर से क्लीन वाटर को कैसे आप ऑब्टेन कर सकते हो? तो देखिए, अगर मडी वाटर है तो आप अगर सीव का यूज़ करोगे तो सीव के पोर्स ज़्यादा बड़े होते हैं। ठीक है, तो हमने आपको बताया था कि सीव में से अगर इस तरीके का मडी वाटर जाएगा तो जो मड है वो आपका पानी के साथ ही चला जाएगा, तो वहाँ पे सीव आप यूज़ नहीं कर सकते हो। या तो आप क्लोथ का यूज़ कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि जो क्लोथ मटेरियल है उसमें पोर्स बहुत ही छोटे होते हैं, वो हमें दिखाई भी नहीं देते, है ना। जो हम कपड़े पहने होते हैं उसमें भी पोर्स है, क्या आप देख सकते हो उसको? नहीं देख सकते हो। इसका मतलब कि इसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, इसे क्लियर कर सकते हैं। या तो फिर हम क्या यूज़ कर सकते हैं, फिल्टर पेपर का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हम इस तरह से इसको यूज़ करें। तो फिल्टर पेपर को आपको एक फनल लेना है, उस फिल्टर पेपर को एक कोनिकल शेप में कवर करके उस फनल में आप डालोगे, देन उस पर जब पानी डालते हैं आप तो ये जो आपका फनल है वो डस्ट पार्टिकल्स को, मड पार्टिकल्स को ऊपर रहने देगा और पानी जो है वो इससे पास हो जाएगा। So we will obtain clear water from a sample of muddy water by the process of filtration. ये जो प्रोसेस है जिसमें आप किसका यूज कर रहे हो, फिल्टर पेपर का यूज कर रहे हो, ठीक है। इसे आप क्या कहते हो, इसे हम कहते हैं फिल्टरेशन। अगर आपके पास फिल्टर पेपर अवेलेबल नहीं होता है तो आप क्या यूज कर सकते हो, ऐसे क्लोथ का मटेरियल जिसको जो कि जिसमें पोर्स बहुत ही छोटे होते हैं।
Okay, so a filter paper is one such filter that has very fine pores in it. याद रखिएगा फिल्टर पेपर क्या है? फिल्टर पेपर एक ऐसा फिल्टर है जिसमें बहुत ही फाइन पोर्स होते हैं, राइट? हमें कभी-कभी ये वर्ड्स याद नहीं आते, आपको हमें भी याद नहीं आते, हो जाता है कभी। तो याद रखना है कि फिल्टर पेपर क्या होता है, एक ऐसा पेपर जिसमें, या एक ऐसा पेपर जो कि फिल्टर होता है और फिल्टर का काम करता है, जिसमें बहुत ही फाइन मतलब छोटे-छोटे पोर्स होते हैं। Okay, so figure shows the steps involved in using a filter paper. तो इस फिगर में आपको बताया हुआ है कि किस तरह से आप फिल्टर पेपर का यूज कर सकते हो। So a filter paper folded in the form of a cone is fixed in a funnel. सबसे पहले आपको क्या करना है, फिल्टर पेपर को कोन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। क्या करना है, कोन के फॉर्म में convert. A filter paper folded in the form of cone, ठीक है, किस फॉर्म में करना है आपको उसको, कोन के फॉर्म में, ठीक है, is fixed in a funnel, और उसके बाद हमें उसको एक फनल में फिक्स करना है, is fixed in a funnel, right. The mixture is then poured on the filter paper. इसके बाद आप क्या करोगे, जो आपने फिल्टर पेपर को कोन का शेप दिया, आपने उसको वैसे ही फनल में अंदर की तरफ लगा दिया। मान लीजिए कि ये है आपका वो फिल्टर पेपर और ये जो बाहर ब्लैक दिख रहा है आपको, ये आपका कोन, आ, फनल, ठीक है, तो ये फनल है, वन सेकेंड, ओके, और ये जो अंदर है ये है आपका फिल्टर पेपर, क्लियर। तो फिल्टर पेपर को फनल के अंदर आपने डाला। अब आपका जो भी मिक्सचर है पानी का उसको आप फिल्टर पेपर में डाल दीजिए, तो क्या होगा, सॉलिड पार्टिकल्स कहाँ रह जाएँगे, फिल्टर पेपर में, और जो साफ पानी है उसे आप कंटेनर में ले सकते हैं। तो solid particle in the mixture do not passes through it and remain on the filter, ठीक है। तो ये जो आपका सॉलिड पार्टिकल है वो इससे पास नहीं होगा और ये जो आपका ग-, गंदा पा-, साफ पानी है वो नीचे की तरफ आ जाएगा। तो क्या याद रखना है आपको कि अगर मडी वाटर है तो उसे किस तरह से साफ कर सकते हैं। तो मडी वाटर के लिए we can use a filter paper. A filter paper is such a filter, uh, is, is one, uh, is one such filter that has a very fine pores on it, ठीक है, जिसमें कि बहुत ही प-, बहुत ही फाइन पार्टिकल्स होते हैं, very fine particles in it, okay. And, uh, first we have to convert the filter paper into conical shape, या फिर a filter paper folded in the form of cone and then it is fixed into the funnel, ठीक है, देन आपको उसको फनल में फिक्स करना है, ठीक है। Then the mixture is poured into the filter paper, the solid particles in the mixture do not passes through this filter paper and remain on it, वो उसी में रह जाएँगे और जो साफ पानी है वो आपको अलग मिल जाएगा। क्लियर हुआ? तो भाई आप ये बिल्कुल अच्छे तरीके से देख लीजिए।
ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। अब हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर एट क्या है? तो ये, ये एक फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। So first question is the method of, ठीक है, we need to very precise when we read the particular question, okay. So हमें बहुत प्रिसाइज रहना चाहिए, बहुत ध्यान से, ठीक है, कंसंट्रेट होकर के क्वेश्चन को पढ़ना चाहिए, क्योंकि हम कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, है ना। और जैसा मैंने आपसे कहा था कि आप जब भी कोई चैप्टर पढ़ें तो एक सेपरेट आप एक नोटबुक रखें, जिसमें जैसे कि मान लीजिए आप एक नोटबुक का पहला पेज है जो कि आपने डेडिकेट कर दिया चैप्टर वन को, ठीक है। अब चैप्टर वन में आपको जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स लगते हैं वो उसके इस पहले वाले पेज पर लिखते जाओ, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, है ना, और उसका मीनिंग भी साथ में लिखते जाए, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, ताकि क्या होगा कि आपको ये हमेशा के लिए याद रहेगा। क्लियर है? चलिए तो हम सबसे पहले तो पढ़ते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है the method of separating seeds of paddy from it stalk is called, ठीक है, ये जो उनके स्टॉक्स होते हैं जिनसे वो निकलती हैं, ठीक है, तो उस मेथड को आप क्या कहोगे, क्या कहा जाता है उसे? थ्रेशिंग। क्या कहते हैं हम उसे? हम उसे कहते हैं थ्रेशिंग, ठीक है, क्या बोलते हैं हम उसे? थ्रेशिंग, ठीक है। वो मेथड जिसमें हम पैडी को उसके स्टॉक से अलग करते हैं वो होती है हमारी थ्रेशिंग। बिल्कुल याद रखिएगा, टी एच आर ई एस, ठीक है, T H R E S H I N G, threshing. Next है, when milk colded after boiling is poured onto a piece of cloth, the cream, जिसको आप मलाई कहते हो, is left behind on it. The process of separating cream uh, from milk is an example of. देखिए कि कई बच्चे जो होते हैं, आप सब दूध तो पीते ही हैं, मिल्क तो आप सभी पीते हैं, तो जब अपन मिल्क को बॉईल करते हैं तो मिल्क के ऊपर मलाई जम जाती है, जिस जो उसका क्रीम होता है, क्रीम जिसको आप कहते हो। अब कुछ बच्चों को तो वो बहुत पसंद होता है, है ना, तो वो मिल्क की मलाई को भी खाना पसंद करते हैं। और कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको नहीं अच्छा लगता, तो आपकी मम्मा क्या करती हैं, वो स्ट्रेनर, स्ट्रेनर या फिर जो आपका सीव होता है उसकी मदद से, या जो भी आपके घर में जिससे आप छानते हैं इसकी मदद से बटर को अलग और मिल्क को अलग कर लेते हैं। तो ये प्रोसेस क्या हुई जिसमें आप क्या कर रहे हो, लिक्विड को नीचे की तरफ पास हो गया और जो उसमें से आपको अनवांटेड सब्सटेंस था जो कि आपको नहीं चाहिए था वो आपके स्ट्रेनर पे या फिर सीव के ऊपर रह गया। तो ये प्रोसेस क्या कहलाएगी, तो ये कहलाएगी आपकी फिल्ट्रेशन की प्रोसेस, ठीक है। कौन सी प्रोसेस कहलाएगी आपकी? फिल्ट्रेशन, ठीक है। सो इस प्रोसेस में सो, इस प्रोसेस में आप क्या कर रहे हो, सिर्फ फिल्टर कर रहे हो। Next is salt is obtained from sea water by the process of what? किस प्रोसेस से आप सॉल्ट को सी वाटर से ऑब्टेन करते हो? तो भाई कौन सी प्रोसेस होती है जिसमें आपका सी वाटर जो है वो आपको सी दे देगा, आपको सॉल्ट दे देगा। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, एक सेपरेट जगह पर सी वाटर को इकट्ठा करते हैं, ठीक है। देन उसके बाद जो सन की एनर्जी है उसकी वजह से जो पानी है वो गर्म होकर के, जो सी वाटर है वो गर्म होने की वजह से स्टीम में कन्वर्ट होता है, वेपर में कन्वर्ट होता है, और ये वेपर धीरे धीरे पानी जो है वो वेपर के फॉर्म में उड़ता जाता है, वहां से चला जाता है और नीचे क्या छूट जाता है, सॉल्ट। तो ये प्रोसेस क्या कहलाती है, तो ये प्रोसेस कहलाती है एवापोरेशन की प्रोसेस, ठीक है। तो ये कौन सी प्रोसेस है आपकी, ये प्रोसेस है आपकी एवापोरेशन की प्रोसेस, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं भाई, जिसमें हम बेसिकली आपका ये जो पानी है उसे अलग कर लेते हैं, एक सेकेंड, ठीक है। Next, Impurities settled at the bottom when muddy water was kept overnight in a bucket. The clear water uh, was then poured off poured off from the top. The process of separation used in this example is called. अब भाई impurities जो होती हैं अपनी वो settle down हो जाती है नीचे और पानी ऊपर की तरफ रह जाता है। तो ये प्रोसेस क्या कहलाती है, तो ये कहलाता है हमारा सेडिमेंटेशन, ठीक है। क्या प्रोसेस कहलाती है हम चेक कर लेते हैं। तो ये कहलाती है आपकी सेडिमेंटेशन की प्रोसेस, ठीक है। और साथ ही साथ डिकेंटेशन भी लिखा हुआ है। तो डिकेंटेशन क्यों लिखा है, क्योंकि देखिए हमें ये सिर्फ प्रोसेस क्या है, जो हैवियर पार्टिकल है उसका नीचे जमना तो आपका सेडिमेंटेशन कहलाता है, लेकिन फिर पानी को अलग करना, दोनों चीजें पूछी हुई है। Impurities settle at the bottom when muddy water kept overnight, और फिर दो क्लियर वाटर को पोर्ड ऑफ कर लिया आपने टॉप से, मतलब टॉप से आपने साफ पानी को निकाल लिया दूसरे कंटेनर में, तो वो प्रोसेस क्या कहलाएगी, डिकेंटेशन, ठीक है। तो ये अपना हो गया यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स खत्म। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। सबसे पहले है the method of separation of seeds of paddy from its stalk is called threshing. Next is when milk cold after boiling is poured onto a piece of cloth to the uh, cloth, the cream is left behind on it. तो जो आपका क्रीम है वो पीछे रह जाता है, तो इस प्रोसेस को फिल्ट्रेशन कहते हैं। Salt is obtained from sea water is the process of evaporation, ठीक है। And impurities settle at the bottom when muddy water was kept overnight in a bucket. The clear water uh, was then poured off from the top. The process of the separation used in example is called sedimentation and decantation. यहाँ पर सभी चीजें लिखी हुई है। पहली प्रोसेस है हमारी थ्रेशिंग, दूसरी प्रोसेस है हमारी फिल्ट्रेशन, थर्ड प्रोसेस है अपनी एवापोरेशन एंड लास्ट प्रोसेस है सेडिमेंटेशन एंड डीकेंटेशन। क्लियर? चलिए तो यहाँ पे हम इसको करते हैं खत्म और आगे पहुंचेंगे जो कि क्वेश्चन नंबर नाइन है। ये एक ट्रू और फॉल्स है, आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत। So a mixture of milk and water can be separated by filtration. क्या आप मिल्क और वाटर को सेपरेट फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से अलग कर सकते हो? तो फिल्ट्रेशन का क्या मतलब होता है? आप किसी सीव या फिर फिल्टर पेपर की मदद से मटेरियल को डालोगे और जो मटेरियल आपका लिक्विड फॉर्म में होगा या थोड़ा फाइन होगा वो नीचे आ जाएगा और जो बड़े पार्टिकल्स हैं वो ऊपर। अब इसमें देखिए मिल्क और वाटर दोनों की ही कंटेस्ट जो कंसिस्टेंसी है वो एक जैसी है और दूसरी चीज कि दोनों ही छूने में क्या है, लिक्विड है, तो क्या इनको आप फिल्टर कर सकते हो? जी नहीं, तो हम इसमें फिल्टरेशन की प्रोसेस नहीं कर सकते हैं। ठीक है, एवापोरेशन जरूर हो सकता है कि अगर पानी है तो वो भी चलाएगा, लेकिन उसमें आपका सिर्फ कुछ नहीं बचेगा, थोड़ा बहुत जो आ, मक्खन होता है या सॉरी जो मलाई होती है, ठीक है, क्रीम जो होता है वही बचेगा। चलिए, so a mixture of powdered salt and sugar, ठीक है, powdered salt and sugar can be separated by the process of winnowing. क्या हम विनोइंग की मेथड से सॉल्ट और शुगर को अलग कर सकते हैं? जी नहीं, हम विनोइंग की मदद से इसे अलग नहीं कर सकते हैं। विनोइंग कौन सी मेथड होती है? जिसमें लाइटर और हैवियर ऑब्जेक्ट को आपको अलग करना हो। ठीक है, next is separation of sugar from tea can be done by the filtration. क्या आप शुगर को टी से फिल्टरेशन से अलग कर सकते हो? क्या नहीं कर सकते, तो ये भी क्या होगा, नो या फिर false. Grain and husk can be separated with the process of decantation. क्या ग्रेन और हस्क को, किसको, ग्रेन को और हस्क को आप डीकेंटेशन प्रोसेस से अलग कर सकते हो? डीकेंटेशन प्रोसेस क्या होती है कि हम जिसमें लिक्विड को दूसरे में फॉर्म में कंटेनर में डालते हैं और नीचे गंदगी रह जाती है, लेकिन ग्रेन और हस्क तो एकदम एक दूसरे से मिले होते हैं, अगर आपने ऊपर से ग्रेन को निकाला तो साथ ही साथ हस्क भी चला जाएगा, तो इसलिए इसका ऑप्शन भी क्या होगा, फॉल्स या फिर नो। क्लियर है? चलिए, सो हम्म तो इसका मतलब इसमें एक भी ऑप्शन सही नहीं था, हमारे सारे आंसर्स क्या थे, फॉल्स थे। So next question is lemonade is prepared by mixing lemon juice and sugar in water. ठीक है, लेमोनेड क्या होता है कि जब आप लेमन जूस को पानी में मिलाओ और उसके साथ शुगर को ऐड कर दो तो वो बन जाएगा lemonade. So you wish to add ice to cool it. अब आपने उसमें आइस डाल दिया ताकि वो ठंडी हो जाए। Should you add ice to the lemonade before or after dissolving sugar In which case would it be possible to dissolve more sugar? अब आपको ये बताना है कि ज़्यादा से ज़्यादा शुगर को आप कब डिसॉल्व कर पाओगे। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सैचुरेटेड लिक्विड के बारे में, सैचुरेटेड वाटर के बारे में हमने पढ़ा था कि अगर हम आ, किसी वाटर में सॉल्ट या शुगर को डालते जाते हैं डालते जाते हैं तो एक ऐसी कंडीशन आती है कि उसके बाद अगर हमने सॉल्ट डाला या शुगर डाला तो वो उसमें फर्दर पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं होता, उसमें पूरी तरीके से नहीं घुलता है। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है इसमें हमने फिर ये पढ़ा था कि चलो ठीक है, माना ऐसा नहीं होता, लेकिन हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा शुगर उसमें चली जाए। तो हमने आपको क्या बताया था कि आप क्या करिए कि इसे हीटअप कर दीजिए पानी को। जितना आप हीटअप करेंगे उतना ज़्यादा आप उसमें शुगर को ऐड कर सकते हो। क्लियर है? तो क्या यहाँ पर भी ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है? तो ज़रा ध्यान से पढ़ते हैं कि हमें क्या करना है। You wish to add ice to cool it. अब आपको उसमें आइस डालना है, ठीक है। Should you add ice to the lemonade before और आफ्टर डिसॉल्विंग शुगर? आप उसमें आइस कब डालेंगे? शुगर को मिलाने के बाद डालोगे या शुगर या फिर आप जब शुगर नहीं डाली हो तब करेंगे? तो देखिए बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा समझने वाला है कि we should add ice after dissolving sugar, क्योंकि देखिए जब आप पानी को गर्म कर रहे थे तो आप ज़्यादा शुगर उसमें डाल सकते हो। दैट मीन्स कि अगर टेम्परेचर आपका ज़्यादा होता है तो हम शुगर को पानी में अच्छी तरीके से मिला देते हैं, लेकिन जैसे ही आपने उसमें आइस क्यूब डाला तो आपका जो लिक्विड है वो क्या हो जाएगा, कूल हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, है ना। सो कोल्डनेस बढ़ने के कारण अगर आप अब उसमें शक्कर डालेंगे, शुगर डालेंगे, तो वो इतनी जल्दी उसमें डिसॉल्व नहीं होती है और कभी-कभी होती भी नहीं है। तो we should add ice after dissolving sugar. तो जब आप शुगर को डिसॉल्व कर दें उसके बाद आपको आइस डालना चाहिए। When the temperature is high then more sugar can be dissolve. जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो ज़्यादा शुगर घुल सकती है। After mixing it, it gets cool, it gets cool and less sugar will dissolve in it, और इसके कारण कम शुगर उसमें मिलती है। अब जैसे कभी-कभी आपके घर में गेस्ट आते हैं और आप क्या करते हैं कि यार कुछ ठंडा आपको पिलाते हैं, तो आपने सोचा कि चलो यार कुछ नहीं है तो लेमन जूस ही पिला दिया जाए। तो भाई मम्मा ने आपको भेजा और आपने क्या किया, पानी डाला, जल्दी से उसमें बर्फ डाला, लेमन डाला और आप शुगर ऐड कर रहे हो। अब भाई गेस्ट वेट कर रहे हैं, यार अभी तक नहीं आया, अभी तक नहीं आया, आपकी जो शुगर है वो घुल ही नहीं रही है। क्यों नहीं घुलती थी? क्योंकि आप पहले आइस डालते थे। अब याद रखना कि कोई भी गेस्ट आएगा तो पहले लेमन डालना, पानी डालना, शुगर डालना, उसको अच्छी तरीके से गोल मिक्स कर लेना, देन उसके बाद आपको क्या करना है, उसमें शुगर को ऐड करना है। ठीक है, चलिए तो ये हो गया क्वेश्चन 10। और इसी के साथ हमने जो हमारी टेक्स्ट बुक में क्वेश्चंस थे इनको तो कर लिया कंप्लीट।
अब किसकी बारी आती है? तो अब बारी आती है हमारे कुछ very short answer type questions की। तो चलिए फटाफट से इस चैप्टर में ये देख लेते हैं कि अगर very short answer type questions आएंगे तो हम उसे किस तरह से सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। So what is strainer? Strainer के बारे में आपसे पूछा हुआ है। तो स्ट्रेनर क्या होता है? तो जिसकी मदद से हम दो सब्सटेंसेस को अलग कर सकते हैं, और सबसे पहली चीज तो उस सब्सटेंस को जिसमें लिक्विड में कुछ सॉलिड पार्टिकल्स हो। और आसान आंसर आप क्या लिख सकते हो कि strainer is a kind of sieve which is used to separate a liquid from the solid. ठीक है, ये क्या है? एक तरीके की सीव मतलब कि छलनी होती है। ठीक है, छलनी क्या होता है? जिसकी मदद से आप किसी भी चीज को आसानी से छान सकते हैं, अलग कर सकते हैं। ठीक है, तो strainer is a kind of sieve which is used to separate a liquid from solid. अगर आपको लिक्विड से सॉलिड को हटाना है तो आप स्ट्रेनर को यूज करेंगे जो कि एक सीव की तरह है। Next question, very short answer type, that is name the method used to separate cream from curd. अगर मुझे कर्ड में से क्रीम को हटाना है तो मैं किस मेथड का यूज करूंगी? तो अगर क्रीम हटाना चाहते हैं तो कर्ड में क्या होता है? Curd basically a mixture of liquid and cream, right? So we uh, if you need to separate cream from curd, we can use any of the separation method. Is that true? No, the uh, we have to choose. हमें क्या करना पड़ेगा? हमें एक uh, दूसरी तरीके की मेथड यूज करना पड़ेगा, that is the centrifugation. ठीक है, सो ये सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड कौन सी होती है? तो बेसिकली हमें क्या करना पड़ता है इस पूरी प्रोसेस में, हम पहले ये जो आपका कर्ड है, ठीक है, ये प्रोसेस समझिए, पहले इसका नाम याद रखिएगा, क्या है ये? सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस। अब इस प्रोसेस में क्या होता है? तो इस प्रोसेस में कोई ऐसी हार्ड एंड फास्ट बहुत टफ प्रोसेस नहीं है। हमको क्या करना होता है, मिक्सचर में हम कर्ड को डालते हैं, ठीक है, देन उसके बाद उसे ग्राइंड करते हैं। जब आप ग्राइंड करते हो ना, तो ग्राइंड हो जाने की वजह से ये जो आपका थिक पोर्शन है, जो कि बटर होता है या जो मक्खन होता है, वो ऊपर आ जाता है, ठीक है, और ये जो आपका थिन पोर्शन है उसका वो नीचे की तरफ आ जाता है। फिर आप क्या करते हो, फिर आप उसे हाथ से हटा सकते हो ऊपर से, और ये जो आपका लिक्विड पार्ट है वो वहां से अलग हो जाएगा। तो याद रखिएगा कि सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस की मदद से, सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस की मदद से हम क्या करते हैं, क्रीम और कर्ड को एक दूसरे से सेपरेट करते हैं। क्लियर है? अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। So how will you separate mango from a mixture of mango and apple? अगर मैंगो दिए हुए और एप्पल दिए हुए तो आप कैसे हटाओगे? तो भाई मैंगो और एप्पल दोनों ही साइज में काफी बड़े होते हैं, ठीक ठाक होते हैं, जिनको हम आसानी से हमारे हाथों की मदद से हटा सकते हैं। That means we can use the hand picking method there. तो हम हैंड पिकिंग की मदद से, हैंड पिकिंग क्या होती है, हमने सबसे पहले पढ़ी थी, जिसमें हम मैंगोज को हाथ से और एप्पल को दोनों को हाथ से हटा देंगे और इस तरह से हम सेपरेट कर देंगे मैंगो को और एप्पल को। तो पिकिंग या फिर आप इसे हैंड पिकिंग भी लिख सकते हैं। क्लियर है? Okay, so next question very short में आपको क्या करना होता है, वन वर्ड आंसर भी दे सकते हैं। So next is you are given a mixture of salt and sand, can you separate them by picking? आपको सॉल्ट दिया हुआ और सैंड दी हुई है, तो सॉल्ट और सैंड का साइज लगभग एक होता है। तो मैंने आपसे कहा कि भाई इसमें आप पिकिंग तो नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उसको कितना मुश्किल होगा, आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा मैग्नीफाइंग ग्लास लगा कि यार इसमें से सैंड कौन सा है, सॉल्ट का पार्टिकल कौन सा है। तो इसीलिए आपको क्या करना होगा, आप सैंड और अगर सॉल्ट को अलग करना चाहते हो तो आपको पानी में आप इन्हें घोल दीजिए, देन उसके बाद सेडिमेंटेशन के प्रोसेस से सैंड को, ठीक है, डिकेंटेशन से आप पानी और को अलग करोगे, फिर एवापोरेशन के मेथड से आप क्या कर सकते हो, सॉल्ट और पानी को अलग कर सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्या, कौन सी मेथड आपसे पूछा हुआ था कि क्या पिकिंग, पिकिंग या फिर आप इसको हैंड पिकिंग ही याद रखो। तो क्या हैंड पिकिंग या पिकिंग से आप इसे अलग कर सकते हो? तो जी नहीं, no we can not separate them by picking. Picking के मेथड से हम उसे अलग नहीं कर सकते। फटाफट से चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पर। So name the method used to separate the piece of stone from grain. अगर मुझे ग्रेन से पीस ऑफ स्टोन हटाना है तो मैं कौन सी प्रोसेस कर सकती हूँ? तो भाई हम इसमें करेंगे हमारी हैंड पिकिंग की मेथड, क्योंकि हम इसमें हमारी विनोइंग मेथड नहीं कर सकते। विनोइंग जैसा मैंने कहा था जो, जो कि विंड से रिलेटेड हो, क्योंकि विनोइंग मेथड में हमें ऐसा करना पड़ेगा तो हैवियर और लाइटर ऑब्जेक्ट अलग अलग जाएगा, लेकिन यहाँ पर ग्रेन हो या फिर आपके स्टोन्स हो, दोनों का ही जो वेट है वो सिमिलर है, सेम है। दैट इज द रीजन कि हम उसमें विनोइंग मेथड नहीं यूज कर सकते। देन इज फिल्टरेशन, तो फिल्टरेशन में we need one very fine particle, लेकिन क्या यहाँ पर कोई फाइन पार्टिकल है? जी नहीं। तो हमें यहाँ पर सिंपल हैंड पिकिंग के मेथड से इसे सेपरेट करना होगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 5 का answer. Next question, how can you separate grains from stalk? अब स्टॉक से और ग्रेन को आप कैसे अलग करो? ये स्टॉक बेसिकली क्या होते हैं? तो आपने देखा होगा अगर अपन वीट की बात करें तो उसमें कुछ इस तरह से आ, उसके जो ग्रेन्स है वो कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर से बाहर आता है, ठीक है। तो इनको उसके स्टॉक कहा जाता है। इन स्टॉक के अंदर ना ये आपका वीट होता है। अब ये जो स्टॉक्स है वो काफ़ी ऊपर से हार्ड होते हैं, जिसको अगर अपन इजीली ऐसे हाथ से पिक करेंगे तो बहुत मुश्किल आती है। तो इनको थोड़ा थोड़ा सा पीटा जाता है, थोड़ा सा इनको फोर्स लगा करके जैसे ज़मीन पर, ठीक है, जिस प्रोसेस को हम कहते हैं थ्रेशिंग। सो वही we can separate grain from stalk by threshing. Clear है? Next is question number 7। So what types of material can be separate by using hand picking. अब आप हैंड पिकिंग मेथड से किन चीज़ों को सेपरेट कर सकते हो? तो वो चीज़ें सेपरेट कर सकते हो जिनका साइज थोड़ा सा बड़ा हो। बहुत ही फाइन पार्टिकल्स को हम सेपरेट नहीं कर सकते। So the material having different size and colour. और दूसरी चीज, दो मटेरियल जो कि डिफरेंट साइज के हों, डिफरेंट कलर्स के हों, can be separated by hand picking. तो याद रखिएगा the material which have different size and colour, दो मटेरियल जो कि साइज और कलर जिनका अलग अलग हो उनको ही हम हैंड पिकिंग मेथड से अलग कर सकते हैं। अगर मान लीजिए एक जैसा कलर है, एक जैसा साइज है, तो फिर हमें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है दो सब्सटेंसेस को अलग करने में। तो अगर दो साइज चीज़ें जिनका सेम साइज सेम कलर है तो हम उन्हें आसानी से पिक करके हैंड पिकिंग से अलग कर देंगे। So name the other method used to separate solid material of different size. अब अगर आप, आपको सॉलिड मटेरियल्स को हटाना है वो भी डिफरेंट साइज के, तो आप कौन सी मेथड करोगे? क्या आप विनोइंग करोगे? जी नहीं, क्योंकि विनोइंग में क्या होता है कि आ, दो सेपरेट सॉलिड मटेरियल्स होते तो हैं लेकिन एक हल्का होता है और एक कम होता है। और दूसरा एक और हमने कौन सा पढ़ा था, सीविंग। तो सीविंग इज द प्रोसेस जिसमें हम स्ट्रेनर या फिर आपकी सीव का यूज करके दो पार्टिकल जो कि सॉलिड होते हैं और उन्हें अलग कर लेते हैं। तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा sieving. Next is name the process used to separate heavier and lighter component of a mixture. अब अभी हमने आंसर देखा कि जो हेवियर और लाइटर कंपोनेंट को अलग करता है, मतलब कि अगर मान लीजिए ग्रेन्स में हस्क है तो उन हस्क को आप कैसे अलग कर सकते हो, तो आप बताओगे कि हवा की मदद से, विंड की मदद से, विनोइंग मेथड से। तो हम यूज करेंगे किसकी मेथड, विनोइंग। याद रहेगा आपको विनोइंग। जहां भी हैवी और लाइटर सब्सटेंस की बात हो रही है तो आप थोड़ा सा सोचिएगा क्वेश्चन क्या है, उसका आंसर विनोइंग होगा। Next is can the above stated method be used if both the components have same weight? So above stated method का मतलब कि अभी अपन ने विनोइंग के बारे में पढ़ा था तो विनोइंग के ही बारे में पूछ रहे हैं। तो क्या uh, the winnowing method can be used if both the components have same weight? अगर दोनों ही कंपोनेंट्स का वेट सेम है तो क्या आप विनोइंग मेथड यूज करोगे? दैट मीन्स कि अगर हम वीट की बात करें, वीट में अगर छोटे छोटे से उसी साइज के अगर स्टोन्स हैं तो क्या आप उन्हें विनोइंग मेथड से अलग कर सकते हैं? जी नहीं, क्योंकि विनोइंग मेथड में हवा की मदद से एक पार्टिकल जो कि लाइट वेट का होता है उसे अलग कर दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि दोनों का ही सेम साइज है तो या तो दोनों हवा में एक साथ उड़ेंगे या दोनों ही एक जगह पर आकर के गिर जाएंगे। तो इसका मतलब है नहीं, ठीक है, no this method can not be used. So what is evaporation? Evaporation क्या होता है? So evaporation is the process, याद रखिएगा, evaporation is the process in which the water is converted into vapor or in or in a steam, ठीक है। So the water, when the water is converted in vapor, this process is called the evaporation, ठीक है। And for this conversion we use a separate uh, heat source or uh, with the help of sunlight, ठीक है।
So the process of conversion of water into vapour is called the evaporation. ठीक है, अब यहाँ पे सिंपल एक लाइन Short Answer पूछा था, इसलिए हमने सिर्फ एवोपरेशन बता दिया। अगर आपसे थोड़ा सा आ, इसको Long Answer में पूछा जाता या Short Answer में पूछा जाता तो आप ज़रूर ये बताइएगा कि जैसे एग्जाम्पल्स के साथ में कि सी वाटर एवोपरेट होता है ड्यू टू सनलाइट, और हम घर में कई बार जब पानी को बॉईल करते हैं तो कुछ पानी गर्म होने की वजह से वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, एवोपरेट हो जाता है। ठीक है, तो एवोपरेशन के सिंपल याद रखिएगा कि पानी का वेपर में कन्वर्ट होना एवोपरेशन मेथड कहलाता है। बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है और ये चीज, ठीक है। चलिए सो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे कि name the method by which we get salt from ocean water. अब हमें अगर ओशियन वाटर से सॉल्ट को निकालना है तो हम क्या करते हैं, वापस से याद करिए कि हमने क्या किया, सेपरेट पानी को इकट्ठा करके रख दिया, स्टिल वाटर, ठीक है। Then उसके बाद उसे कुछ दिनों तक के लिए अगर जैसे ही हम छोड़ते हैं तो सन की हीट की वजह से जो पानी है वो धीरे धीरे वेपर के फॉर्म में उड़ जाता है और नीचे बच जाता है सॉल्ट। और ये मेथड क्या होती है, पानी का वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होना, एवोपरेशन। तो आप किस मेथड से करते हैं, सो एवोपरेशन मेथड से हम सी ओशन वाटर से हम क्या बना सकते हैं, सॉल्ट बना सकते हैं। Next, define condensation. अब ये कंडेंसेशन की प्रोसेस क्या होती है, तो एग्जाम्पल के लिए जब आप पानी को गर्म करते हो तो आप ऊपर अगर प्लेट ढक देते हैं जो कि आपके कंटेनर से थोड़ी सी ठंडी होती है, तो आप देखते हो कि पानी जो है जैसे ही उस ऊपर की तरफ प्लेट पर जाता है तो वो वापस से वाटर ड्रॉप्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये क्यों होता है, कंडेंसेशन की मदद से। तो जब पानी आपका वेपर के फॉर्म में जाता है तो ये वेपर जब ठंडा होता है, कूल डाउन होता है, तो अगेन वाटर ड्रॉप्स में कन्वर्ट होगा और इसी को आप क्या कहते हो, इसी को हम कहते हैं condensation. So the process of conversion of water vapour into liquid. तो वाटर वेपर का लिक्विड फॉर्म में जो कन्वर्जन है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं कंडेंसेशन। क्या कहते हैं, कंडेंसेशन। याद रखिएगा, water vapour converted into into liquid. Condensation से आप ये याद रखिएगा कूल डाउन होना, है ना। तो भाई आपकी जो वेपर है वो थोड़ी सी गर्म होती है, ठीक ठंडी होकर के अगेन वो किस में हो जाती है, आपकी पानी में convert. Next is write opposite process of evaporation. Evaporation की अपोजिट प्रोसेस कौन सी होगी भाई, कंडेंसेशन होगी। एवोपरेशन में क्या होता है, देखिए अब आपसे पूछा था एवोपरेशन, है ना। यहाँ पे इस वो आ, अगर ये चीज जो मैं लिख रही हूँ ये आप एक पिक्चर के फॉर्म में अगर आप याद रख लें इसे तो हमेशा याद रहेगा। एवोपरेशन होता है पानी का वेपर में कन्वर्ट होना। किसमें कन्वर्ट होना, वेपर में। और कंडेंसेशन, इस प्रोसेस का क्या मतलब होता है? तो कंडेंसेशन होता है वेपर का वाटर में कन्वर्ट होना। तो ये देखिए अपोजिट है कि नहीं दोनों एक दूसरे से, एक में पानी वेपर बन रहा है और एक में वेपर जो है वो वाटर में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये प्रोसेस होती है आपकी कंडेंसेशन की प्रोसेस। ठीक है, चलिए सो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 14 के बाद अब हमारी बारी जो नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन की पढ़ने की आती है वो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, मतलब वेरी शॉर्ट से थोड़े से लॉन्ग आंसर्स आपको इसमें देना है। तो इसका पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है व्हाट इज मिक्सचर। मिक्सचर क्या होता है, आप किसको मिक्सचर कहोगे? तो आप मा-, मार्केट में जाते हो, आपकी मम्मा कहती है भाई मिक्सचर खरीद कर लेके आना। तो मिक्सचर का क्या मतलब है कि आप क्या खरीद के लाओगे? क्या आप सिर्फ ऐसी, ऐसा नमकीन खरीद के लाएंगे जिसमें सिर्फ सेब हो? नहीं। क्या आप ऐसा नमकीन खरीद के लाएंगे जिसमें सिर्फ ड्राई फ्रूट्स हो? जी नहीं। तो आप मिक्सचर बोला है दैट मीन्स कि जिसमें सेव होता है, जिसमें आपका ड्राई फ्रूट्स होते हैं, मूंगफली होती है, बहुत सारी चीज़ें होती, पोहे होते हैं, है ना, और ये पूरा मिलकर के क्या बना देता है, एक मिक्सचर बना देता है। तो मिक्सचर का मतलब यही होता है कि when we add one or two more, uh, when we added two or more substances in a, uh, to, uh, two, two or more substances together, this is called the mixture. जब आप बहुत सारे substances को आपस में मिला देते हो तो वो मिक्सचर कहलाता है। जैसे sand is the mixture of pebbles, gravels and stones, क्योंकि सैंड में ये सारी चीजें होती हैं। Similarly, uh, the raw grain is the mixture of husk, soil particles. ठीक है, तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। So when two or more than two substances are mixed together, जब हम दो या उससे ज्यादा सब्सटेंसेस को एक साथ में मिला देते हैं इन एनी रेशियो, किसी भी रेशियो में। रेशियो का मतलब क्या होता है कि अगर मान लीजिए मैंने एक कटोरी, आ, राइस लिया है और एक कटोरी ही स्टोन्स लिए हैं, ठीक है, तो ये एक सेम रेशियो हुआ। लेकिन हम एनी रेशियो का मतलब क्या है कि एक कटोरी राइस उसमें एक चम्मच स्टोन, तो ये कोई भी रेशियो है, ठीक है। तो सेम रेशियो मतलब एक जैसी क्वांटिटी और, आ, एनी रेशियो मतलब कोई भी क्वांटिटी हो सकती है, ठीक है। So when two or more than two substances are mixed together in any ratio then it is called a mixture. Clear है? चलिए, so next question is write various method of separation of components from their mixture. अब आप कौन-कौन से मेथड्स का यूज करते हो सेपरेशन के लिए? तो अब भाई मिक्सचर तो किसी भी टाइप का हो सकता है, हो सकता है सॉलिड सॉलिड में मिला हो, ये भी हो सकता है सॉलिड लिक्विड में या लिक्विड लिक्विड में मिला हो। तो हमें बहुत सारे तरीके यहाँ पर लिखने पड़ेंगे। तो सेपरेशन ऑफ मेथड्स जो आपकी separation of substances है उसमें हमने पढ़ा ही हुआ है कि हम कर सकते हैं hand picking, threshing, विनोइंग एंड सीविंग हम कर सकते हैं, sedimentation, decantation, evaporation, condensation, they all are the different methods of separation. ठीक है, सो भाई देखिए कि hand picking, threshing, winnowing, sedimentation, decantation, filtration, evaporation and condensation are the process of separation of substances. So by the use of the any of these we can, uh, separate two or more substances from the solid, uh, itself or from the, uh, from the mixture of solid and liquid. Okay, हर एक की अलग-अलग तरीके की मेथड है, याद रखिएगा, यही सारी प्रोसेस होती है हमारे सेपरेशन की। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, define the term hand picking. अब हैंड पिकिंग क्या होती है, इसको कैसे, अब, अब आपको पता तो है कि आप क्या करते हो हैंड पिकिंग में, किसी चीज को उठा करके यहाँ रखना। अब इसे एक्सप्लेन कैसे करें, तो जब दो ऑब्जेक्ट जो कि सेम, अ, वेट के होते हैं, ठीक है, और डिफरेंट कलर के होते हैं, सेम साइज के होते हैं, तो उन्हें हम क्या कर सकते हैं, उन्हें हम by the use of our hand हम उन्हें एक दूसरे से सेपरेट कर सकते हैं। यही प्रोसेस हैंड पिकिंग की प्रोसेस होती है। So the process used to separate slightly larger particle from a mixture by hand is called the hand picking. ठीक है, तो थोड़े लार्ज पार्टिकल्स को जब आप हाथ से हटाते हो तो उसी को हैंड पिकिंग कहा जाता है। For example, stone pieces can be separated from wheat और राइस बाय हैंड पिकिंग। जैसे हम स्टोन के पीसेस से व्हीट और राइस को हटाते हैं, मतलब व्हीट और राइस में से हम स्टोन पीसेस को सेपरेट करते हैं। क्लियर? चलिए Next is question number 4. So what do you mean by threshing? Where it is used? तो threshing क्या होती है? So threshing process में हम क्या करते हैं? To remove the stalks from its grains. ठीक है? So, uh, to remove the grains from its stalks, we use the process of threshing. So where it is used? It is used to remove the stalks of, uh, wheat from, uh, and so many other grains. Right? So threshing is a process I, uh, um, in which we separate grain from stalk. So threshing वो प्रोसेस होती है जिसमें हम ग्रेन को उसके स्टॉक से अलग करते हैं। This process is used by farmers, है ना, कौन यूज करता है? जनरली फार्मर्स यूज करते हैं, क्योंकि हमारे पास तो भाई जो ग्रेन आएगा उसमें हो सकता है हस्क और स्टॉक्स का कुछ कुछ पीस रह गया हो, लेकिन हम उसको थ्रेशिंग प्रोसेस बहुत ही मतलब हम नहीं करते, जो फार्मर्स होते हैं वही प्रोसेस करते हैं। So Uh, this process is used by farmer to separate gram, wheat, rice, mustard seeds in his field. तो भाई ये सारी जितनी भी आपको ग्रेन्स यहाँ पर दिख रही है, इनके सीड्स को फील्ड में जब स्टॉक्स निकलते हैं उनसे अलग करने के लिए ये जो फार्मर्स हैं वो किसका मेथड का यूज करते हैं, वो यूज करते हैं थ्रेशिंग मेथड का। क्लियर है? चलिए next question, question number 5, write the three methods of separation. तो थ्री मेथड्स आपको बतानी तो आप कोई भी बता सकते हैं, तो हमने यहाँ बता दी hand picking, threshing and winnowing. Clear है?
Next question is how will you separate oil and water from their mixture. अब आप ऑयल और वाटर को किस तरह से हटाएंगे, तो हम यहाँ पे करते हैं कौन सी मेथड करें। देखिए आपको क्या करना है, ग्लास लेना है, उसमें ऑयल डाल दीजिए। अब आप उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया और थोड़ी देर के लिए उसको सेटल होने दीजिए। आप देखोगे कि जो ऑयल है वो ऊपर की तरफ और जो पानी है वो नीचे की तरफ रह जाता है। तो आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली स्पून की मदद से या डिकैंटेशन प्रोसेस से ऑयल को पानी से अलग कर सकते हो। Okay, so oil being lighter than water. अब क्योंकि आप देखते हो ना कि ग्लास में हमेशा ऑयल ऊपर की तरफ होता है, जब भी किसी पानी में ऑयल गिर जाता है तो वो कहाँ होता है, ऊपर की तरफ। तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि oil being lighter than water, क्योंकि जो ऑयल है वो वाटर से थोड़ा लाइट होता है, लाइट वेट होता है, ठीक है, विल फ्लोट ऑन इट, इसलिए वो क्या होता है, उसके ऊपर फ्लोट करता है, तैरता है ऑयल पानी के ऊपर। So two distinct layers are formed and slowly oil is allowed to flow into another container. और फिर अगर आप बहुत तेजी से करोगे तो पानी भी आ जाएगा। मतलब बहुत तेजी से करने का मतलब ये है कि अगर दो ग्लासेस हैं तो एक को अगर दूसरे में अगर आप डालते हो तो आपको बहुत धीरे धीरे करना है, अदरवाइज क्या होगा कि पानी भी ऑयल के साथ चला जाता है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है कि two distinct layers are formed and slowly oil is allowed to flow into another container. और आपका जो ऑयल है आप उसे दूसरे कंटेनर में डाल देते हो and is separated from water, इस तरह से वो पानी से अलग हो जाता है। Separating funnel can also be used to separate the two. अब एक सेपरेटिंग फनल होता है जिसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, पानी को अलग कर सकते हैं ऑयल से। क्या होता है इस फनल में, तो सेपरेटिंग फनल में इस तरह से ये स्टॉप कॉक होता है जो कि टाइट होता है। आप जैसे इसको लूज करोगे तो नीचे का पानी धीरे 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 आ जाएगा, और जैसे ही ये जो ऑयल है, मान लीजिए ये ऑयल जैसे ही इस कंडीशन में पहुंचता है, हम इसको कर देते हैं टाइट, तो ऑयल जो है वो ऊपर रह जाता है और जो पानी है वो नीचे की तरफ रह जाता है। समझ में आया? मतलब फिर से बताती हूँ किस तरह से याद समझोगे इसको। ये जो सेपरेटिंग फनल होता है इसका काम ऑयल, वाटर ऐसे लिक्विड्स को अलग करने के लिए होता है। तो जब आपने केरोसिन ऑयल को पानी में रखा तो ऑयल ऊपर और पानी नीचे रह गया। तो अब ये आप इसको फनल में डालोगे तो आप धीरे धीरे क्या करोगे, स्टॉप कॉक को खोल दोगे। तो ये स्टॉप कॉक क्या होगा, नीचे वाली लेयर को पहले नीचे डालेगा, तो ये पानी जितनी जल्दी जैसे जैसे नीचे आता है और जैसे ही ऑयल नीचे खिसक करके यहाँ पहुंचा तो आप क्या कर दोगे, इसको टाइट कर दोगे। तो पानी अलग और ऑयल अलग। चलिए, तो यहां से तो हमने भाई आ, पानी और तेल को अलग करना सीख लिया। अब बारी आती है कि एवापोरेशन क्या होता है। अब देखिए वेरी शॉर्ट में पूछा था तो आपने सिंपल बता दिया क्या कि पानी का वेपर में कन्वर्ट होना, the conversion of water into vapour is known as evaporation. अब यहाँ पे क्वेश्चन है शॉर्ट आंसर टाइप, तो आप देखिए लेंथ बढ़ गई है। हमें क्वेश्चन का आंसर इस तरह हिसाब से देना है कि पूछा किसमें है, वेरी शॉर्ट में पूछा है या शॉर्ट आंसर टाइप में पूछा है। So the process of conversion of water into vapour is called the evaporation.
This process take place continuously where water is present. Common salt from sea water is obtained using this method. अब आपको क्वेश्चन की लेंथ थोड़ी सी बढ़ा देनी है, ठीक है। अब आपको इसमें क्या बता दिया कि ये जो प्रोसेस ये कंटिन्यूसली होती रहती है पानी के साथ। अब हमारी अर्थ पे सब तरफ पानी है, तो अब सन भी, सन की लाइट भी है, दैट मीन्स कि हीट भी है, तो उस हीट एनर्जी की वजह से जो पानी है वो किसमें कन्वर्ट होता है, वेपर में कन्वर्ट कंटिन्यूसली होता रहता है, ठीक है। तो पानी जो है वो क्योंकि वेपर में कन्वर्जन हमारा ये जो कंटिन्यूसली होता रहता है, और सी वाटर में इसी एवोपरेशन की मेथड से हम सॉल्ट को अब, अ, ऑब्टेन कर सकते हैं, मतलब उसकी मदद से हम सॉल्ट बना सकते हैं। इसलिए हमने लिख दिया है कि the common salt from sea water is obtain using this method. तो कॉमन सॉल्ट को सी वाटर से हम इसी मेथड की मदद से निकाल सकते हैं। समझ में आ गई बात? चलिए, तो क्वेश्चन सेवन कंप्लीट, आगे बढ़ेंगे। डिफाइन विनोइंग। विनोइंग के बारे में आपसे पूछ रहा है, तो विनोइंग क्या होता है? So winnowing is the process through which we can separate the two objects which, uh, in which one is heavier and one is light, uh, and one is lighter. So जो लाइट वेट होता है वो उड़ जाएगा हवा की मदद से और हैवी वेट वाला अलग हो जाएगा। Okay, so the process is used to, ठीक है, the process is used to separate components from a mixture, ठीक है, एक, अ, मिक्सचर में से कंपोनेंट को हटाने की प्रोसेस तो है, ये तो हमें पता ही है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन क्या है, which one component is heavier, in which one component is heavier or lighter than other. इस पर अंडरलाइन मार्क रहना चाहिए, है ना। So the process is used to separate components from a mixture. किसी मिक्सचर से सब्सटेंस को या कंपोनेंट्स को अलग करने की प्रोसेस जिसमें in which one component is heavier, इसमें एक कंपोनेंट हैवी होता है और लाइटर, एक कंपोनेंट लाइटर होगा और एक कंपोनेंट हैवियर होगा देन अदर। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कंपोनेंट इज हैवियर और लाइटर देन अदर, एक दूसरे के कंपैरिजन में या तो हैवी हो या लाइट हो, ठीक है, is called winnowing. Winnowing is done with the help of wind और बाय ब्लोइंग एयर। हम क्या करते हैं, विनोइंग को कैसे करते हैं, ये बेसिकली किया जाता है with the help of wind, wind की मदद से, या फिर फैन लगाए जाते हैं बड़े-बड़े, जिससे ये जो विनोइंग मेथड है बहुत आसानी से हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन एट कंप्लीट। आगे हमारी गाड़ी को बढ़ाते हुए हम पहुँच चुके हैं क्वेश्चन नाइन पर। So what do you mean by sieving, give an example. अब सीविंग क्या होती है, तो आपने सीविंग कई बार किया हुआ है। तो sieving is again the process of separation of substance. Sieving एक फिर से एक और मेथड है जिसमें हम सब्सटेंसेस को क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं, अलग-अलग करते हैं। So, uh, in the process of sieving, one substance is very, uh, is in the very fine, uh, particle is, और दूसरा सब्सटेंस जो होता है वो कैसा होता है, थोड़ा सा हैवी होगा या थोड़ा सा उसका साइज बड़ा होगा। Okay, so one substance is very light in weight and, uh, light in weight नहीं, uh, is very, uh, fine particle and the other substance has a comparatively large particles. ठीक है, so sieving allow the fly, uh, sieving allows the fine flour particle, ठीक है, to pass through the holes of sieve. ठीक है, सीव की मदद से क्या होते हैं, फाइन पार्टिकल्स जो हैं वो उससे पास हो जाएंगे, while the bigger particle और impurities remain on the sieve. ठीक, तो भाई सीविंग में आप क्या याद रखोगे कि what do you mean by sieving, तो जिसमें एक में फाइन, जिसमें फाइन पार्टिकल और लार्ज पार्टिकल, ये सही वर्ड है। जब से मैं सोच रही हूँ कि आपको ऐसा क्या टर्म बता दूं कि हमेशा याद रखे, तो mixture of we can separate, one second, हाँ तो भाई क्या है याद रखोगे, तो मैंने इसलिए लिखा है कि भाई फाइन पार्टिकल और लार्ज पार्टिकल का जो मिक्सचर है आप उसको अलग कर सकते हो इस मेथड में। ठीक है, we can separate fine mixture of fine particle and large particle, जैसे कि आपका wheat flour. So sieving allow the fine flour particle to pass through the sieve. Sieve क्या होता है आपका छलनी, जिसकी मदद से आप किसी चीज को छानते हैं, सीविंग प्रोसेस करते हैं। So sieving allow the fine flour particles to pass through the holes of the sieve while the bigger particle और impurities remain on the sieve. तो इसका मतलब जो बड़े बड़े पार्टिकल है वो सीव में ही रह जाएंगे। For example in a flour mill, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए फ्लोर मिल का एग्जाम्पल लिया, impurities like husk and stones are remove from the wheat before grinding it. So भाई आपके फ्लोर मिल में या फिर कंस्ट्रक्शन साइट पर हम क्या करते हैं, सैंड में से अगर मुझे स्टोन्स को, पेबल्स को, ग्रेवल्स को अलग करना है तो हम क्या करेंगे, सीविंग मेथड को करेंगे। तो याद रखेंगे ना सीविंग के बारे में कि सीविंग क्या होता है। चलिए done. Next is question number 10 which is a match the column, means that is which is match match the column. So first is separate stones from rice. तो आप अगर स्टोन्स को राइस में से हटा रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, तो पर्पस यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे दिया हुआ है कि जो आप जब सेपरेशन कर लेते हो तो सेपरेटेड कंपोनेंट को क्या करते हो। तो सबसे पहले है सेपरेट स्टोन फ्रॉम राइस, मतलब कि आप क्या कर रहे हो, To separate two different but useful component, जी नहीं, to remove non useful component, या फिर टू रिमूव इम्प्योरिटीज और हार्मफुल कंपोनेंट्स। तो हम एक काम करते हैं, पहले दूसरे ऑप्शंस पढ़ लेते हैं, क्योंकि बी या सी में से कुछ होना चाहिए। So churning milk to obtain butter, आप मिल्क को बटर बनाने के लिए चर्न करते हो तो उसका मतलब आप क्या करते हो? हम बेस, बेसिकली दोनों ही चीज़ों का यूज़ करते हैं। जो बटर बनने के बाद सब्सटेंस बनता है उसका भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्या है? To separate two different but useful component, तो यहाँ तो हम ए लिख देते हैं। सेपरेट टी लीव्स, अब आप टी लीव्स को अलग करते हो तो आप क्या करते हो? To remove non full non useful component या टू रिमूव इम्प्योरिटीज और हार्मफुल कंपोनेंट्स। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है स्टोन्स को सेपरेट कर रहे हो और यहाँ किसे सेपरेट कर रहे हैं आप? टी लीव्स को सेपरेट कर रहे हैं। तो स्टोन्स में या टी लीव्स में से कौन हमारे लिए हार्मफुल होगा? तो हार्मफुल होगा स्टोन्स, क्योंकि अगर आपने राइस के साथ में स्टोन को च्यू कर लिया तो आपका जो टीथ है वो टूट भी सकता है, उसमें दर्द भी हो सकता है, या जो स्टोन्स है हमारे स्टमक में जाकर के कई तरीके की प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए इसके लिए आएगा सी। और यहाँ पे सेपरेट टी लीव्स का मतलब to remove non useful component, वो एक नॉन यूजफुल कंपोनेंट है जिसको आप रिमूव कर दे रहे हैं। तो पर्पस तो हमने लिख दिया सी, ए और बी। अब देखिए वहां पे क्या दिया हुआ है कि why what do we do with the separate components. तो what do we do with the separate components, हम उन कंपोनेंट्स के साथ क्या करते हैं? We throw throw away the solid component, क्या हम ये जो सॉलिड कंपोनेंट है उसे फेंक देते हैं? We throw throw away the impurities, we use both the components. अब बोथ द कंपोनेंट्स आप किस में यूज करते हैं? इस थर्ड वाले में। क्लियर है? अब यहाँ पे देखिए कि we throw away the solid component या फिर we throw away the impurities. तो इम्प्योरिटीज का मतलब कि आप किसकी बात कर रहे हैं? इस सेकंड वाले की, क्योंकि ये हमारे लिए एक हार्मफुल इम्प्योरिटी थी, ठीक है। और सेपरेट टी लीव्स का मतलब हो जाएगा we throw away the solid component, क्योंकि इसमें लिक्विड से आप सॉलिड को अलग कर रहे हैं। तो देख लेते हैं हमारा आंसर सही है क्या। तो जी हाँ, हमारा आंसर करेक्ट है और आप इस फॉर्म में इसे स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। क्लियर है? चलिए, सो क्वेश्चन टेन को मैं यहाँ से कर रही हूँ क्लियर और आगे हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये होगा हमारा Long Answer टाइप क्वेश्चन। अभी तक हमने क्या पढ़ा? शॉर्ट, Very Short, और अब किसकी बारी आ जाती है? Long Answer की। सो व्हाट इज थ्रेशिंग? अब थ्रेशिंग के बारे में हम पढ़ चुके हैं, लेकिन अब आपको इसका आंसर लॉन्ग वे में देना है। सो, आपको हर चीज बताना है। सबसे पहले कि ये प्रोसेस क्या होती है कि the process in which we separate stalk from the grains, grain from the stalk. तो threshing is the process that is used to separate grain from stalks, है ना। ये आपका पहला पॉइंट हो गया जो कि आपको याद रखना है। क्या याद रखना है इस पॉइंट में? तो अगर इस पॉइंट में याद रखने की बात है तो पहला पॉइंट जो है इसमें आपको याद रखना है कि ग्रेन को आप स्टॉक से अलग करते हो, ठीक है। In this process the stalks are beaten to free the grain seeds. Stalk क्या होते हैं? बीट किए जाते हैं ताकि हम क्या कर सके, ग्रेन सीड्स को सेपरेट कर सके, ठीक है। क्या होता है सेकेंड पॉइंट याद रखोगे कि in this process the stalks are beaten to free the grain seeds. Sometimes threshing is done with the help of bullocks, ठीक है। इस तरह से बुलॉक्स की मदद से हम थ्रेशिंग कर सकते हैं। Machines are also used to thresh all quantities of grain, ठीक है। बस ये चार पॉइंट तो याद रखना है, याद रहेंगे हमें। अगर Long Answer में पूछा जाता है तो थ्रेशिंग में सबसे पहले बताना है कि क्या किया जाता है, तो ग्रेन को स्टॉक से अलग किया जाता है। हम, अ, उसको बीट कर, बीटन करते हैं, बीट करते हैं ताकि हम ग्रेन्स को निकाल पाएँ स्टॉक्स में से। फिर है कि थ्रेशिंग जो है वो बुल, अ, बुलॉक्स की मदद से या मशीन्स की मदद से भी की जा सकती है। क्लियर हुआ? चलिए, तो ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन का आंसर, Long Answer टाइप का। Next is describe the method of obtain salt from the sea water. अब सॉल्ट को सी वाटर से कैसे आप ऑब्टेन करते हो? So first of all we collect the sea water. सबसे पहले सी वाटर को कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। And from the still water, uh, as the time goes, जैसे जैसे स्टिल वाटर में से टाइम जाता जाता है, the due to the heat produced by the sun, sun की हीट की वजह से the water is converted into vapor, which is known as the evaporation method. जो पानी है वो वेपर में कन्वर्ट होता है एवापोरेशन की मेथड की मदद, मदद से, और जैसे जैसे टाइम जाता है, जैसे जैसे एवापोरेशन होता जाता है, फाइनली उस पानी में से पानी, अ, वेपर के फॉर्म में अलग होगा और हमें जो सॉल्ट है वो सॉलिड के फॉर्म में अलग मिल जाएगा, ठीक है। सो सी वाटर कंटेंट्स, आपको और अच्छे से कैसे बताना है, so sea water contains many salt mixed in it. अब जो बहुत सी वाटर है उसमें कई तरीके के सॉल्ट्स होते हैं, including our common salt. So one of them is common salt. एक कौन सा होता है हमारा? कॉमन सॉल्ट होता है। So when sea water is allowed to stand in shallow pits, कहाँ पे, जो मैं बोल रही थी ना कि अपन उसको अपन कलेक्ट करते हैं, तो कहाँ कलेक्ट करते हैं ये याद रखिएगा, शैलो पिट्स में, ठीक है। कहाँ पर करोगे आप उसे stand in a shallow pits, ठीक है। One of them is common salt. When the sea water is allowed to stand in shallow pits, water gets evaporated by the sunlight. पानी जो है वो सनलाइट के कारण एवापोरेट हो जाता है and slowly turns into water vapour, और फिर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा वो? वाटर वेपर में। Water gets evaporated by the sunlight and converted into water in, into vapour.
So in a few days the water evaporates completely. कुछ दिनों में पानी जो है वो पूरी तरीके से एवोपरेट हो जाता है, leaving behind the solid salt, और पीछे क्या रह जाता है, सॉलिड सॉल्ट रह जाता है। Common salt is then obtained from this mixture of salts by further purification. और इसी मिक्सचर में से ये जो आपको बचा हुआ सॉल्ट वहां पर मिला है, सॉलिड सॉल्ट, सॉलिड सॉल्ट, इस सॉलिड सॉल्ट में से हम प्यूरिफिकेशन के बाद कॉमन सॉल्ट को बना लेते हैं। तो common salt is then obtained from this mixture of the salts by further purification. ठीक है, सो फर्दर प्यूरिफिकेशन के बाद हम कॉमन सॉल्ट को क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस जो है आपको बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है कि अगर पूछा जाए कि किस तरह से हम सॉल्ट को ऑब्टेन करते हैं तो आपने ये पूरी प्रोसेस बता दी है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। So what is decantation? Decantation क्या होता है? So after the sedimentation, sedimentation के बाद जो आपका पानी और सैंड अलग-अलग सेपरेट हो जाते हैं, तो पानी को जब हम दूसरे कंटेनर में, अ, डाल देते हैं या, अ, दूसरे कंटेनर में उसे शिफ्ट करते हैं, तो ये जो प्रोसेस है वो डिकेंटेशन कहलाती है। So the decantation is a process of separation of insoluble solids from liquid. ठीक है, क्या करते हैं, इनसॉल्युबल सॉलिड्स को लिक्विड से या लिक्विड, अ, सॉलिड्स, लिक्विड को सॉलिड से अलग करने की प्रोसेस डिकम्पन-, अ, डिकेंटेशन कहलाती है। So decantation is the process of separation of insoluble solids from liquid. वो सॉलिड्स जो कि लिक्विड में घुले हुए नहीं होते हैं उनको दोनों को अलग करने की प्रोसेस डिकेंटेशन है। The suspension of solid particle in liquid is allowed to stand for some time. The solid particles then settle down at the bottom of the container and clean water goes up without disturbing the settled particle. अब देखिए, सेडिमेंटेशन और डिकेंटेशन एक दूसरे से कोरिलेटेड है। सेडिमेंटेशन की प्रोसेस भी यहाँ हो रही है। क्या हो रहा है कि आपको यहाँ पर बताना है decantation is the process of separation of insoluble solids from the liquid. ठीक है, देन उसके बाद यहाँ से the suspension of solid particle in liquid is allowed to stand for some time. ठीक है, ये जो आपके सॉलिड पार्टिकल्स हैं, the suspension of solid particle, ये जो सॉलिड पार्टिकल लिक्विड के अंदर हैं उनका वेट क्योंकि ज्यादा होता है इसलिए कुछ टाइम के बाद वो नीचे की तरफ बैठ जाते हैं। The solid particle then settle down at the bottom of the container and clean water goes up. ठीक है, this is the process of sedimentation. ठीक है, this is the process of ठीक है, sedimentation. After this without disturbing, अब आपको क्या बताना है, आफ्टर दिस, ये इसलिए लिख रही हूं ताकि आपको याद रहे। After this without disturbing the settled particle, जो सेटल्ड पार्टिकल है उन्हों उन्हें बिना डिस्टर्ब किए हुए जो क्लीन वाटर है उसे ट्रांसफर कर दिया जाता है into other container, and this is which is known as, which is the process of decantation. ठीक है, इसी को ही हम डिकेंटेशन की प्रोसेस कहते हैं, है ना। तो ये पूरी प्रोसेस होती है जिसको आपको एक्सप्लेन करना है। आप चाहें तो आप इसे अपने वर्ड में भी आंसर कर सकते हैं। So where is decantation used, give two examples. अब कहाँ पर डिकेंटेशन यूज करता है? सो, पहला एग्जाम्पल तो आपको ऑयल और पानी का ही याद रखिए कि जहाँ पर ऑयल को आपको सेपरेट करना है, ठीक है। So decantation is used to separate insoluble solids और liquid from from liquid. Rain water is the mixture of mud and water, it is purified by the decantation. तो पहला एग्जाम्पल क्या है आपका? रेन वाटर, ठीक है। तो रेन वाटर क्या होता है? मिक्सचर होता है मड एंड वाटर का। तो क्योंकि रेन बहुत तेज़ी से, क्योंकि पानी बहता हुआ आता है तो उसके साथ में मड भी आ जाती है, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो उस मड को अलग करने के लिए आप डिकेंटेशन प्रोसेस करते हो। सो, uh, कैसे करते हो? नल में से पानी आया, उसमें मड था, आपने थोड़ी देर के लिए उसको सेटल डाउन कर दिया। जैसे ही मड नीचे की तरफ इकट्ठा हो जाती है, स्टैंड हो जाती है, जम जाती है, तो आप क्या करते हो, ऊपर से पानी को सेपरेट मग से या फिर हल्का सा टिल करके अलग कर लेते हो। या फिर oil and water also get separated by this method because oil floats up. अब ऑयल और पानी को भी आप इसी तरीके से सेपरेट कर सकते हो, क्योंकि इसमें क्या होता है, ऑयल जो है वो उसके ऊपर फ्लोट करता रहता है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, how will you prepare cheese या पनीर। तो आप पनीर कैसे प्रिपेयर करते हो? तो आपको पूरी प्रोसेस बताना है कि आप क्या करोगे। सबसे पहले तो for making paneer a few drops of lemon juice is added to hot milk. आपको क्या करना है, सबसे पहले a few drops of lemon juice stir added to milk as it boils. जैसे वो बॉयल होता है उसमें डाल दीजिए। This gives a mixture of particles of solid paneer and liquid. जैसे ही आपने गर्म दूध में नींबू का कुछ ड्रॉप्स को डालते हो, लेमन ड्रॉप्स डालते हो, तो आपका जो सॉलिड पार्टिकल है वो अलग हो जाएगा और दूध का जो लिक्विड पोर्शन है वो अलग हो जाएगा। सॉलिड पार्टिकल ही आपका सॉलिड पनीर होता है। The paneer is then separated by filtering. उसके बाद हम फिल्टरिंग प्रोसेस से पनीर को अलग करते हैं लिक्विड से। पनीर ऊपर रह जाएगा आपका कपड़े के ऊपर, अपन अच्छे तरीके से करते हैं क्योंकि छलनी से कुछ पनीर के पीसेस भी लिक्विड में जा सकते हैं, तो आप एक सेपरेट कपड़ा लीजिए, उसमें आप उसे अच्छी तरीके से स्क्वीज करके अलग कर देते हैं। Separated by filtering the mixture through a fine cloth और स्ट्रेनर, ठीक है, एक फाइन क्लोथ या स्ट्रेनर की मदद से आप उसे सेपरेट कर लेते हैं। देन उसके बाद उसको एक प्लेट में रख करके कपड़े पर बांध के ऊपर से कुछ अच्छा सा वेट रख के उसको सेटल कर दिया जाता है फ्रिज के अंदर, जिससे कि वो प्रॉपर पनीर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। आई बात समझ में? तो ये एक प्रोसेस है जिसमें हम पनीर बनाते हैं, बहुत आसान है। चलिए next is question number 6, explain the method that can be used for separating the following mixture, sand and husk. अब अगर आपको सैंड और हस्क को अलग करना है, wheat, sugar and stalk, water and petrol, rice and salt, ठीक है, rice and salt and sand and salt. तो सबसे पहले सैंड एंड हस्क को अलग करना है तो हम विनोइंग मेथड कर लेंगे। तो mixture of sand and husk, sand and husk is separated by the method of winnowing, ठीक है, विनोइंग मेथड से हमने इसको हटा दिया क्योंकि सैंड पार्टिकल थोड़े से हैवी रहेंगे और हस्क जो है वो सैंड से भी हल्की होती है, तो हम विनोइंग मेथड उसमें कर सकते हैं। नेक्स्ट है mixture of wheat, sugar and stalk. So आप देखिए सबसे पहले तो वीट और शुगर दोनों का जो वेट है ना वो स्टॉक से ज्यादा होगा, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, विनोइंग मेथड करोगे। क्या मेथड करोगे, विनोइंग मेथड, और जिससे आपने स्टॉक हटा लिया, ठीक है। Because the milk is lighter than the other two components and get separated, because the stock is lighter than other two components and get separated. Wheat and sugar can be separated by the sieving because they are in different size. आप देखिए, देखिए बेसिकली क्या है कि आपको वीट, शुगर और स्टॉक को अलग करना है, तो स्टॉक तो हल्का था तो आपने विनोइंग मेथड से अलग कर लिया। अब यहाँ पे वीट और शुगर में क्या होता है कि वीट शुगर से थोड़ा बड़ा होगा, तो हम एक ऐसी सीव का या ऐसी छलनी का यूज करेंगे जिसका जिसके जो पोर्स हैं वो इतने बड़े हों कि जिसकी मदद से शुगर नीचे की तरफ आ जाए। तो हम आसानी से सीविंग की मेथड से वीट और शुगर को अलग कर सकते हैं क्योंकि they are in different size. तो हम क्या करेंगे, इसमें सीविंग मेथड करेंगे क्योंकि ये डिफरेंट साइज के थे, और विनोइंग मेथड से हम लाइटर ऑब्जेक्ट को अलग कर लेंगे, ठीक है। अब है mixture of water and petrol. तो वाटर एंड पेट्रोल में क्या है, पानी और पेट्रोल क्या है आपका, ऑयल है। तो पेट्रोल जो है वो ऊपर रहेगा क्योंकि वो लाइट होता है, पानी से लाइटर वेट का होता है, और पानी जो है वो नीचे की तरफ होगा। इस मेथड को क्या कहते हो आप, sedimentation. So water does not dissolve in petrol, so it can be separated by the use of separating funnel, ठीक है। या फिर यहाँ पर हमें क्योंकि प्रोसेस लिखना है तो ये हो जाएगी आपकी सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन के प्रोसेस में हम ऑयल या फिर अपना जो पेट्रोल है उसे थोड़ी देर के लिए सेटल करेंगे।
आपका ये जो आपका सेपरेटिंग फनल की मदद से फिर हम उसको मिक्सचर को देखिए सेपरेटिंग फनल के अंदर डाला, सेडिमेंटेशन की प्रोसेस हुई, ऑयल ऊपर जम गया, पानी नीचे की तरफ रहा। फिर सेपरेटिंग फनल जैसा मैंने अभी आपको डायग्राम में दिखाया था उसकी मदद से पानी को अलग कर लेंगे और ये जो आपका ऑयल है आप उसे अलग कर देंगे। Mixture of rice and salt, अब राइस एंड सॉल्ट को कैसे करेंगे आप, तो अगेन राइस और जो सॉल्ट है वो डिफरेंट साइज के हैं, इसीलिए हम उसको सीविंग मेथड से अलग कर सकते हैं, ठीक है, because क्योंकि वो क्या है, डिफरेंट साइज के हैं। Mixture of sand and salt, तो सैंड एंड सॉल्ट को करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो इसमें पानी को ऐड करना पड़ेगा। पानी ऐड करेंगे तो सेडिमेंटेशन के प्रोसेस से जो आपका हैवियर चीज थी सैंड, वो नीचे सेटल हो जाएगी, सॉल्ट पानी में डिसॉल्व हो जाएगा। Sand and salt is mixed with water, salt dissolved in water and sand can be separated solution by sedimentation. और सॉल्ट को आप सैंड uh, को सेडिमेंटेशन से अलग करोगे and decantation followed by filtration, ठीक है, उसके बाद आप डिकेंटेशन करोगे और फिर फिल्टरेशन करोगे, ठीक है। डिकेंटेशन और फिल्टरेशन दोनों प्रोसेस में लगेंगी क्योंकि थोड़े बहुत पार्टिकल अगर सैंड के बचे हुए हैं तो वो भी हमारे नमक में, सॉल्ट में आ सकते हैं। तो हमने डिकेंटेशन किया मतलब लिक्विड को सेपरेट कर दिया, फिल्टरेशन किया मतलब कि अगर थोड़ा बहुत पार्टिकल भी अगर सॉइल का आया हुआ है तो फिल्टर पेपर की मदद से हमने उसे अलग कर लिया। अब पानी में डिसॉल्व क्या था आपका सॉल्ट, तो हमने एवापोरेशन मेथड करी और कॉमन सॉल्ट को उससे सेपरेट कर लिया, क्योंकि एवापोरेशन में पानी अलग और ये जो आपका सॉल्ट है ये पूरी तरीके से अलग हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सो क्वेश्चन नंबर सिक्स खत्म और इसके साथ हमने खत्म कर लिया है chapter 5 का NCERT solution और वो सारे तरीके के क्वेश्चंस जो हमसे एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। I hope आपको ये video बहुत हेल्पफुल लगेगा आपके एग्जाम के लिए एंड आप इससे इसी से अपनी प्रिपरेशन करें। इसके अलावा हमने इस चैप्टर का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन और हमारे कुछ प्रीवियस चैप्टर का सभी कुछ चैप्टर्स और उसका सॉल्यूशन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं Magnet Brains पर जाकर के, क्योंकि Magnet Brains पर ना हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम हो, आपके स्टेट बोर्ड, सीबीएसई, सभी के लिए सभी तरीके के वीडियोस अवेलेबल है, उनके सारे सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स का सॉल्यूशन अवेलेबल है 100% फ्री। तो आपको जाना है Magnet Brains डॉट कॉम पर और सिलेक्ट करनी है अपनी क्लास। तो आप जैसे हैं class 6 में, जैसे ही आप क्लास 6 सेलेक्ट करते हैं तो इस तरह से आपको फोल्डर्स दिखेंगे। इन फोल्डर्स में आपको सिलेक्ट करना है Science By Surbhi Tiwari। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो नीचे की तरफ आपको सारे चैप्टर्स दिखते हैं, उनके टॉपिक, सब टॉपिक, सबका सॉल्यूशन दिखेगा। आपको जस्ट उसको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक कर देते हैं तो एक video ओपन हो जाएगा। इस video को शुरुआत से अंत तक, that means starting से लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको चाहे चैप्टर हो, चाहे टॉपिक हो, चाहे उसका NCERT solution है, तभी वो आपको समझ में आता है, क्लियर होता है। जब आप पूरा video देख लें, आपको पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट करिए और अगर अभी कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि हिंदी मीडियम से हैं, स्टेट बोर्ड से हैं, तो उनके लिए सेपरेट चैनल बनाया हुआ है, that is Magnet Brains Hindi. Magnet Brains Hindi पर आपको सारे आपके सब्जेक्ट जो कि हिंदी में है सब कुछ मिलेगा आपको हिंदी मीडियम में, साथ ही साथ आपको उसका सॉल्यूशन भी हिंदी में दिखता है। तो आप जाइए वहां पर सारे सब्जेक्ट्स पढ़िए, आपके सब्जेक्ट के सारे चैप्टर्स पढ़िए, again 100% free of cost. ठीक है, चलो सो अगर आपको हमारा Magnet Brains का चैनल पसंद आ रहा है तो आप इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ, साथ ही साथ उनके साथ जो कि आपसे थोड़ी बड़ी या छोटी क्लास में है, that is from kindergarten to class twelfth तक सभी कुछ हम देते हैं hundred percent free. Okay, so channel को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। अब मैं मिलूंगी मेरे Next video में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.